नए वीडियोज देखने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें कि अ, बोक्राइब करें देखने के लिए हमारे चानल kos damaging उए पला को सन्यद कानल देखने के सम्टृति प्र१र Троwest प्राइमरी स्पूल शिक्षा व्यवस्था की नियू होती है वहाँ बच्चे सिर्फ काखा गागा या एबी सीडी सीखने नहीं जाते वे सीखने जाते हैं पढ़ने की आदत और अगर एक बार बच्चों में यादत पढ़ गई तो उन्हें आगे बढ़ने से कोई नहीं रोग सकता लेकिन बड़े दुक्की बात है कि हमारे देश के अधिकांश प्राइमरी स्कूलों की हालत दिनों दिन बत्तर होती जा रही है खासकर सरकारी प्राइमरी स्कूलों की और हम दिनानाश शास्त्री एक ऐसे ही प्राइमरी स्कूल के हेड मास्टर हुआ करते थे लेकिन एक दिन इलो का गाड़ी वाला भी न पता नहीं का दुस्मनी है उसको हमसे अज जिस दिन हम जरा सब इलेठ हो जाएं उससा तुरा टाइम पर आकर फूर हो जाता है लेकिन जब हम रोज टाइम पर आते हैं तो मजाल है उसका कभी टाइम पर आ जाए मन तो करता है मार के मियाज ठंड़ा दे उसका लेकिन क्या खरे भाई साब ये बच्चे स्कूल जाने के लिए खड़े हैं नहीं मचली मानने आये हैं मारिये गका अरे कैसी बात कर रहे हैं आप अरे गजब बतिया रहे हैं आप अरे समझने वाली बात है इसकूल ड्रेस पहिन के अप पीट पर गधा की तरह किताब कोपी का बोज़ा लादे हुए अरे इसकूल जाने के लिए खड़े होंगे न हा लेकिन इनके तो गाउ में इसकूल है कौन इसकूल जी कुछ नहीं वैसे बात पूछे आपसे आप पूछे आप हाँ कौन अपसे पहले तो इस गाउं में आपको कभी देखे नहीं हम मैं यहां के सकूल का नया टीचर बढ़िया है सरकारी नोक्री लग गया है लुटिये मजा लुटये राजा अब बता सकते हैं कि यहां पे सरकारी स्कूल कहा है आप इस रास्ते से सीधा चले जाईए बाएं मुड़ेने के बाद सामने आपको स्कूल मिल जाएगा थैंक्यू पर एक उलुआ धंक्से कर वो छोड़ दिया तुमने धंक्से करो सुनो जी नमस्ते नमस्ते हेडमास्टर्स आप है क्या? नहीं वो तो बैंक गये हुए आने में जारा टाइम लग जाएगा बैंक गये हुए? हाँ वैसे आप हमारे स्कूल के नए ठीचर हैं न? हाँ, लेकिन तुम्हें कैसे पता? हेड सर ने बताया था सुनो बच्चों, ये हमारे स्कूल के नए ठीचर है अब से ये भी हमें पढ़ाएंगे नमस्ते सर नमस्ते, नमस्ते चलो चलो, जल दिए करके एक क्लास में दरी बिचवा दो हम आते हैं आईए सर वैसे तुम कौन? कुछ बताओगी? मैं पिंकी, यहाँ पढ़ने आती हूँ तुम यहाँ पढ़ती हो? हाँ, क्यों मैं पढ़ने ही सकती क्या? अरे, क्यों नहीं? बलती पढ़ना ही चाहिए पढ़ने लिखने की कोई उम्र नहीं होती वैसे किस क्लास में हो तुम? जी, पहली में सर, यह हमारे आका ओफिस है अच्छा हाँ, सर आप बैठिए सर, मैं आपके लिए चाय भिजवाओं नहीं, ठीक हूँ मैं तो मैं आती हूँ वो क्या है ना बच्चे आ गए होंगे और प्रेयर का टाइम भी हो गया है सुनो हाँ, सर तुम्हारी बातों से तो नहीं लगता कि तुम पहली क्लास में पढ़ती हो बातों का क्या है, सर हम गाओं वाले तो वैसे ही बात बनाने में एक्सपर्ट होते हैं मैं प्रेयर करा कराती हूँ सब आगाए है ना, चलो चलो सब तीक से लाइन में आओ जल्दी जल्दी प्रेयर साबधान, प्रेयर विष्राम प्रेयर साब दन, रतना के लिए जल्दी रेडियो जाओ तुही राम है, तु रहीम है, तु करीम कृष्ण कुदा हुआ आईए सर गुड मॉर्निंग सर गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग कैसे हो तुम सब अच्छे है सर तुम सब एकी साथ बैठे हुए हो समझ में नहीं आ रहा की कौन किस क्लास में है मैं बताती हूं सर वो उसकोने से लगकर पांचों बच्चे पहली के हैं ये भी? हाँ सर सर ये दिखने में छोटा है लेकिन छोटा नहीं सर मैं इसका बड़ा भाई दीपक मैं दूसरी क्लास में पढ़ता हूँ सर सर ये दिपु जोट बोल रहा है इसका भाई का उमर पांच साल से भी कम है काईदे के सापसे से आगनवारी में पढ़ना चाहिए लेकिन वहां जाके इन्हे सिर्फ 20 रुपे मिलेंगे और यहां प्राइमरी स्कूल में आकर इन्हें 4 रुपे मिलते हैं इसलिए इसके घरवाले से यहां पढ़ने भीज देते हैं इससे तो पढ़ने में ये बहुत कमजोर हो जाएगा उसका यहां किसी को परवा नहीं है सर कुछ बच्चे और भी है इसी की तरह खेर छोड़िये उन्हों मैं आपको क्लास के बारे में बताती हूँ सर वो दीबू से लगकर दूसरी लाइन दूसरे क्लास के बच्चों की है फिर सब सीधा ही है तीसरी लाइन वाले तीसरी क्लास के चोथी लाइन वाले चोथी क्लास के और यह जो लास लाइन है ना यह पांच भी क्लास की है तो फिर तुम वहां क्यों बैठी हो तुम तो पहली में हो ना हाँ सर लेकिन वो इन सब से बड़ी हो ना तो शरम के बारे पीछे बैठती हूं ठीक है बैठ जाओ पहले अटेंडेंस लगा लेते हैं नहीं नहीं सर अटेंडेंस तो लास्ट में बनता है कुछ बच्चे ज़रा लेड भी आते हैं आप पढ़ाना शुरू कीजिए ना ठीक है बैठ जाओ पहली वाले बच्चे मुझे बच्चे मुझे लीजिए यह लीजिये सर चीक है आजो हेट नहीं आएका ईकोन है नए वाले सर है आज से एब ही पढ़ाएं गे पढ़ाएं गे अरे वा सर आपने पढ़ाई हैं पम इनका कमरा खुलवा कर एं लेकिन यह है कौन हम्रा नाम है मिस्त्री मिस्त्री का डेला यहां मेड़े में खाना बनाते हैं अच्छा आते हैं सर थेंक यू अच्छा चौथे पाट के अंत में दिये गए प्रश्णों का उत्तर लिख करके दिखाऊ महराज कितना गंदा हो गया है महराज कहा लगता है यह जो नाय का मास्टर है कुछ करेगा क्या यह पर बोलेंगे ना तो तुम बोलेगा कि बोल भे करता है हमरे कुन रिस्तदार है वो आमको का पता है कैसा है कैसा नहीं है नहीं लेकिन तो वो कुछ तो लगा होगा मने देख है हमको तो लगता है पहली बार पढ़ा रहे है तो फोड़ा उम्मीद है कि पढ़ाईगा कुछ करेगा कहां पढ़ाएगा । यहां पढपने के लिए कुण आता है रहा हम रह तुम्राब बक्रा पकी लिसकोल अरहा पहले ढंके शकूल में मृ कि अपने को हैड मास्टर से एक रूपया कम नहीं समझती है अरे वह तो है जो थोड़ा बहुत स्कूल में पढ़ाय होती है वो बुड़ों के भड़ों से रहे ना तो इसकूल में ताला लग जाएगा उनहीं तैसाइब कर दिया मास्टर साहब अज फिर से अरे कितना बार बो जबने। ये लिजे राम परताब को चाव़ी देदीए कहिए गाड़ी ठीक करा के जाएगा। सिर्फ दू साल बचेंगे हैं रिटार होने के लिए रिटार हो जाएगे तो गाड़ी का करेंगे का। ठीक है? राम राम ये क्या लिखा है? सर हमारे विद्य लबे कुल साथ कमरे हैं जिन में से दो मुख्या जीके हैं जिसमें भूसे रखे जाते हैं एक में पढ़ाई होती है और एक में एक मिनिट रुको जब हम निबंद लिख रहे होते हैं तो ऐसी बाते नहीं लिखा करते कि हमारी स्कूल के कमरे में भूसा بھरा जाता है अरे, इसके दिमाग में भूसा भरा हुआ है क्या कीजिए गा सर आप यहां के हेड्मस्टर साब हैना सर घुड पूनिंग अरे, कहा है घुड मोनिग साथ आई जी चलो सब अपनी बुक्स निकालो खैर वो छोड़ी है और भी अहरानी वाली बात सुनिये यहां पर जो बच्चे आते हैं न कईयों को तो पढ़ने लिखने कोई मतलब ही नहीं यहां तो मिड्डे मील के लिए आते हैं सार प्रणाम सार प्रणाम सार भुर का प्रणाम सुकार किया जाए देखें रूम के मज़दार चका चक कर दिया है अब तो दीखी रहा है तुम काम करो माते हैं अभी यह देखा रूम दिखाने आ गया यह कैसा आदमी है जी खुद तो महिना महिना भर नहीं है अकेले आदमी औरे छोड़ीए नमारा इह पर कुछ बोलेंगा रहे नहीं तो बोलता है भालतु भला बात प्रामरी इचर को सरकार ने एक दम भालतु ही समझ रखा है उनकी जितने भी काम हैं हमारी उपर थोप दिये जाते हैं इलेक्शन करवाना हो, बच्चों का अधार कार्ड बनवाना हो या अधार कार्ड बैंक से लिंक करवाना हो सब हमारी उपर थोप दिये जाता है और तो और ये सौक्ष भारता भियान जो चल दा है उसके लिए जो सौच के लिए सुबह सुबह लोग बैट जाते हैं उनको डंडा लेकर भगाने काम भी हमारे उपर है डंडा लेकर के? हाँ जी, सुबह भगाते हैं शाम को फिर आ जाते हैं क्या करिएगा सरकारी नोकरी ये बस कीज़ चले जा रहे हैं लेकिन आप परेशान मत होएए आप तो अपने काम ठीक से करिए बच्चों को पढ़ाने का सर मेरी तरफ से आपको शिकायत को कोही मौका नहीं मिलेगा वैसे आप इसकूल में आके लिए हैं एक और मैडम है जो मुखिया साब की साली हैं तो? अरे दो दिन के लिए आती हैं और महीने भर की हाजरी लगाके चली आती हैं और आप उन्हे कुछ कहते भी देए अरे क्या कहूंगा ये जो स्कूल है ये ये उनके दादा जी की जमीन पर बना हुए ह Łग जताने के लिए अपनी बपोती दिखाने के लिए यहां दो कमरों में तो भूसा भर रखा है, बच्चे कहां पढ़ाएंगे, बताईए क्यामरा रोल करो, हम इसी आदमी से अपना रिपोर्टिंग स्टार्ट करेंगे, ठीक है? ओके मैम Excuse me, क्या आप इसी गाउं से हैं? नहीं, लंदन चाहें का जब बती आ रही है मैडम? अरे समझने वाली बात है, इलूंगी और कुर्ता पहिन के, कोई बाहर का आदमी यहां घुमेगा का? एनिवे, मैं रश्मी हजारिका, एनाई नियूस रिपोर्टर और हम ललन सिंग, भायाजी सपोर्टर, जब तक सूरच चान रहेगा, भायाजी का नाम रहेगा एक मिनिट, एक मिनिट, एक मिनिट, हम यहां कोई चुनावी सर्वे करने के लिए नहीं आए है तो का हर्जोत ने आई है? मैम, I think he used abusive language for you कुछ नहीं, देखिए, हम यहां के सरकारी स्कूल के उपर एक news report तयार करने आए है तो क्या आप हमें बता सकते हैं कि यहां पढ़ाई कैसी होती है? अब देखिए, हम तो यहां पढ़ते नहीं हैं, और ना ही हमरे बच्चे लों यहां पढ़ते हैं तो आप खुदे जाके देख लिजे इस गाउ में बस यह एक ही सरकारी स्कूल है और यहां आसपास कोई दूसरा स्कूल भी तो नहीं है तो फिर आप अपने बच्चे को यहां क्यों नहीं पढ़ाते? कहां ना, खुदे जाके देख लिजे स्कूल की हालत और यहली काफी खराब लगती है जॉन, ज़रा कैमरा यहां फोकस करना जैसे कि आप सब लोग देख रहे हैं यह इस गाउं की स्कूल की दिवार है और इस पर यह देखिए यह बर्खा रानी के डांस प्रोग्राम का पोस्टर चिपका हुआ है एक दो पोस्टर और भी है और नीचे शायद स्कूल के बच्चों ने भी अपनी कलाकारी दिखाई है अब इस दिवार को देखकर आपको इस स्कूल के हालत का अंदाजा तो लगी चुका होगा खैर, आगे बढ़ते हैं और आपको ले चलते हैं स्कूल के कैंपस के अंदर तो जैसा कि आप सब लोग देख सकते हैं एक प्राइमरी स्कूल के हिसाब से एरिया काफी बड़ा है स्कूल का कोई बाउंडरी बॉल नहीं है अब ये देखना जरूरी है कि यहाँ पढ़ाई कैसी होती है और क्या-क्या सुविधाय हैं यहाँ पर आईए देखते हैं ये देखिए ये इसकूल का पहला कमरा है जो अभी बंध है और इसके नीचे ये भूसा यानि मवेश्यों का सूखा चारा पढ़ा हुआ है जो ये दर्शाता है कि इस पूरे कमरे में भूसा भरा हुआ है जो रहे है आपे मैं जाओंगा क्या कर रहे हो तुम सब आगे चलते हैं चलो चलो अंदर चलो मेरा आएगा अंदर जाओ तुम कौन आप ओफिस में चलिए ना हेट सर भी भाई है हाँ और बच्चे हाई रहेंगे आप बाद में शूट कर लिजेगा थोड़ी दर के लिए कैमरा बंद कर लिजेए प्लीज ओके सर न्यूस वाले आये हैं सर हम लोग एनाई न्यूस से हैं और यहाँ आपकी स्कूल की हालत को लोगों तक पहुंचाने आये हैं आप खड़े क्यों हैं बैठी है ना पहले थैंक्स पिंके बेटा हासर मिस्टी से कहो जरा चाय पानी कंद दिजाम कर दे ठीक है सर हा तो सर आपकी नजर में यहाँ की स्कूल की हालत कैसी है देखिए यहाँ टीचर बहुत कम है मैं हूँ और मेरे अलावा एक मैडम है असी यह सर आ गए है वैसे यहाँ की मैडम कौन है वो पिंकी नई नई वो तो बच्ची है यहाँ दस्वी क्लासर में पढ़ती है माता पेता उसे हाई स्कूल में नहीं भेजना चाहते तो यहाँ चली आती ही मैं उसे पढ़ा देता हूँ जब अक मिलता है तो हरे वा, ये तो बहुत अच्छा करते हैं, लेकिन यहां के बच्चों का क्या, मैंने देखा है कि सभी बच्चे एक ही क्लास्टरू में बैठे हैं, और वो भी हाडली बीस बच्ची सोंगे देखिए ठेट दिहाती इलाका है, यहां बच्चे पढ़ने के लिए कम ही आते हैं आदमी क्या बोल रहता, यहां का बच्चा लोग बार जाके प्राइवेट स्कूल में पढ़ता, इट मेंस यहां पर पढ़ाय अच्चा नहीं होता होगा नहीं नहीं यहसी बात नहीं है, गोपाल रखो पानी है, लीजी आप लोग पहले पानी पीजिए ओ, मिस्री से कहो ज़रा चाह जल्दी भेज़ दे, जी जी चायनास्ता खिला कर हमें पटाने में लगे हैं, मुद्दे की बात कीजिए, आखिर स्कूल में बच्चे क्यों नहीं आते, क्यों गाओ में सरकारी स्कूल होने के बावजूद वो बाहर प्राइवेट स्कूल की तरफ भागते हैं, जवाब दीजिए प्राइवेट स्कूल तो आज़कल फैशन सबन गया है, सरकारी स्कूल में लोग अपने बच्चों को भेजने में अपनी इंसल्ट समझते हैं, मेरे खाल से आपके घर के भी बच्चे प्राइवेट में ही जाते होंगे तो आप ये बताना चाहते हैं, कि आपका स्कूल बहुत अच्छा है, लेकिन यहां के लोग अपने कॉलर टाइट करने के चक्कर में अपने बच्चों को यहां नहीं भेजते, ये कहना चाहते हैं आप, जॉन, क्यामरा रोल करो, अभी जो भी बात होगी, इन फ्रंट आफ क इन सरकारी स्कूलों पर वैसे ही कम है, वो भी तूट जाएगा, इक्के दुख के लोग जो अपने बच्चों को इन स्कूलों में भेजते भी है, वो भी नाम कटवागर किसी प्राइवेट स्कूल में भेजना चाहेंगे, हाँ तो अच्छा है न, ऐसे स्कूलों में भीज क अगर अपने बच्चों का फ्यूचर बरबाद करने से क्या फायदा? कर रहे हैं आप? सही कर रहे है सर. अमिद भावू, आप जाईए अपनी क्लास में, हम बात कर लेते हैं. मैंने कहा न, थोड़ा वक्त लगेगा. लेकिन मैं ये दावे के साथ कह सकता हूँ, यदि पॉजिटिव एप्प्रोच के साथ मैनत की जाए, तो ये स्कूल क्या? इससे भी गया गज़ुरा स्कूल, इस देश के स्कूलों के लिए मिसाल बन सकता है. बहुत ही अच्छा भाषन देते हैं. आप पॉलिटिक्स क्यों नहीं जॉइन कर लेते? बहुत स्कूल है वहाँ आप जैसे लोगों के लिए. देखे, मैं इनकी तरफ से माफी चाहता हूँ. नहीं सर, इन्हें टाइम चाहिए ना, मैं देती हूँ ना इनको टाइम. पूरे दो हफ़ते का टाइम. अगर इन दो हफ़तों में आप स्कूल की हालत बदल पाने में काम्याब हो जाते हैं, तो फिर मैं अपना रिपोर्ट चेंज कर लूँगी. और नहीं तो ऐसा रिपोर्ट तयार करूँगी, जिसे देखकर सरकार ये स्कूल बंद करे या ना करे. आप दोनों की चुट्टी तो जरूर करें. अप कहा हैं इनकी बातों के लेके बैठें? जी नहीं सर, अब दो ही रास्ते हैं आप लोगों के पास पहला, या तो मेरा चालेंज अक्सेप्ट कर लीजे, नहीं तो दूसरा, हम मीडिया वालों को अपना काम करने दीजे. तो बोलिए, क्या आप लोगों को हमारा चालेंज अक्सेप्ट है? No answer. Let's go, John. अब हम इन्हें अपनी रिपोर्टिंग दिखाते हैं. चलो. All the best, sir. ये इस स्कूल का सौचाले है, लेकिन ये देखिए, इसमें ताला लगा हुआ है. यानि कोई चाहे भी तो इसका इस्तमाल नहीं कर सकता. अरे, उ, का कर रहे हैं लोग? आ हुआ. अरे, देखिए न, मैडम आउनका कैमरा में. लेटरिंग का फोटो की चरहा है. ये देखिए, इसके आस पास कितनी गंदगी भरी पड़ी है. मिला? परफेट, मैडम. कम. मैडम, मैडम, चाहिए. थैंक यू. वरी होट मैं. यू मस्ट गेवस कोल रिंग, यूना. मैं सर जी को देखे आता हूँ. अभी अच्छे से देखना पड़ेगा. यू. इसक्यूज मी. जी. सॉरी. किस बात के लिए? ये आप लोगों से इतनी रूडली बात नहीं करनी चाहिए थी. हमें आप जैसे लोगों की आदत है. एक बात पुछे रिश्मी जी आपसे. आपको पूरे इलाके में एक मेरा ही स्कूल मिला था. और भी तो स्कूल होंगे काओं में. देखिए सर, आप हमें हमारा काम मत सिखाए. हमें अच्छी तरह पता है कि इस पूरे इलाके में आपके स्कूल की हालत सबसे ज़ादा खराब है. हाँ, क्योंकि टीचर नहीं थे ना. अब मैं आ गया हूँ. तो फिट ठीक है. मेरा चालेंज अकसप्ट कर लीजे. चालेंज वाली बात नहीं है मैडम. बात है. क्योंकि अब एक नॉर्मल स्कूल की नहीं, बलकि एक आइडल स्कूल बनाने की बात होगी. क्या हो असर? आप इतने परिशान क्यों हो रहे हो? आप भी नहीं तो कहा था ना? कि हम मीडिया वाले ऐसी रिपोर्टिंग करें, जिससे समाज में पॉस्टिव वाइब्रेशन्स फैलें. तो इससे अच्छी रिपोर्ट और क्या हो सकती है, कि एक टीचर ने कैसे मात्र पंदर दिनों में एक पूरे स्कूल का एट्मोस्फियर ही चेंज कर दिया. अगर ऐसी बात है, तो मुझे चैलेंज एकसेट है. हम, डन. तो फिर मैं अपने ओफिस में इसके बारे में बात कर लेती हूँ. जी. मैडम जी, बहुत धर्द दे रहे हैं. अपने पाप से बोलता काई नहीं है, कि स्कूल की फीस भर दे? कान खोल के सुनलो तुम लोग, अगर दो दिन के अंदा स्कूल की फीस नहीं भरा ना, तो स्कूल आने की जरूरत ना है. और अगर गलती से आ भी गया ना, तो उहाल करेंगे ना, कि सोज में नहीं सकते हो. उठो, जाओ. आए, बैठिये. बात हो गई? जी, और मैंने उनका चैलेंज एक्सेप्ट कर लिए. अरे, आप पागल होगे हैं क्या? अरे, पंदरे दुनों में तो क्या, पंदरे सालों में भी हम इस्कूल का कुछ नहीं कर सकते? आपको क्या लगता है? कि मैं नहीं चाहता? कि इस्कूल अच्छी तरीके से चले? बच्चे पढ़ लिए कर आगे बढ़ें? लेकिन हमारे चाहने से क्या होता है? सर, सिर्फ चाहने भर से नहीं होगा. यदि हम उस चाहत को पूरा करने के लिए मेहनत करेंगे, तो जरूर होगा, सर. मेहनत करेंगे? क्या मेहनत करेंगे? जानते हैं आप उस मैडम को? महिने में सिर्फ दो दिन के लिए आती हैं हाँ पर. और बच्चे नाम लिखा लिखा कर घर में बैठ हुए हैं. कुछ बच्चे जो यहां आते हैं पढ़ने के लिए, वो मिड़े मील खाने के बाद भाग जाते हैं. आप उनको पकड़ पकड़ के लाके पढ़ाएंगे. क्या करेंगे? बताईए. वो सब कुछ करेंगे जो आभी आपने कहा. मजाग समझ रहे हैं यह सब कुछ करना. मजाग नहीं सर, काफी टफ जॉब है. लेकिन अगर आप इसके लिए तयार नहीं तो कोई बात नहीं. मैं उस निउस वैले मैडम से बोल देता हूँ. आपको जो रिपोर्ट बनानी है, वो बना के ले जाए है. हम कुछ नहीं कर सकते हैं. लेकिन सोच लिजिए सर, मेरा तो कुछ नहीं होगा. लेकिन आपका सस्पेंशन पका है. कैसे? वो मैडम और वो बच्चे, जो स्कूल आते हैं नहीं, उनके नहीं आने पर भी उनका एटेंडिंस बनता है. टाइम टू टाइम मैडम की सेलेरी और बच्चों के स्कॉलर्शिप और ड्रेस आदी के पैसे, सरकारी खजाने से निकलते रहते हैं. तो सीधे सीधे, आप पर फॉर्जरी केस बनता है ना सर? कोई बात नहीं, आप अराम से बैठकर चाय बीजिए. मैं उस न्यूस वाली से बोल देता हूँ कि उसको जो रिपोड बनानी है, बना के लिए चाये. हम कुछ नहीं कर सकते हैं. सुनिये? जी. आईए बैठिये. देखिए, आप अकेली नहीं है. हम भी आपके साथ हैं. ट्रस्ट मी सर, सब ठीक हो जाएगा. हमें फटाफट एक्शन में आना होगा. सबसे पहले, आप उस मैडम को फून कीजिए, जो सिर्फ अपनी सैलेरी लेने आती है. आप उस मैडम को जानतें कौन है, वो मैडम मैंने बताया था. वो कोई भी हो सर, लेकिन जब तक न्यूज वाली अपने साथ हैं न, कोई हमारा कुछ नहीं विगाड़ सकता. तो किया कच्चा खा आजाएगा हमें? वो कुछ नहीं करेगा. आप इन्हों तो कहा था, वो विदाहे का एलेक्शन लड़ने वाला है. ठीक है, मैं फोन लगाए देता हूँ, आप बात कर लिजे. ये लिजे. हाँ, नमस्ते. पुनीता जी, गुड मॉनिंग. जी, बोलिए कैसे याद किया है? आज आप स्कूल क्यों नहीं आई? जी, वो तबियत थोड़ी ठीक नहीं थी, तो इसलिए स्कूल नहीं आपा है आज. आपकी तबियत तो कभी ठीक ही नहीं रहती? अरे, नई-ने, ऐसा बात नहीं है, हम तो आते ही हैं. कोई बात नहीं, आप अपनी तबियत ठीक कर लीजिए और कल से स्कूल आने के आदर डाल लीजिए. वरना आपके खिलाब हमें एक्शन लेला पड़ेगा. एक्शन? जी, यदि आभी भी आप टाइम से नहीं आती हैं, तो. वाईस से आप बोल कॉन रहे हैं? आपके स्कूल का नया टीचर. नया टीचर? जी. कल तो स्कूल के चुटी है ना? तो हम लग ऐसा करते हैं परसों आके मिलते हैं आपसे? ओके. एक नई का टीचर का इतना हिमत? क्यों हम को थमकी दे दे? जीजा जी से बोल कर उसके होस्त ना ठिकाने लगवाया ना? तो हमरा नाम भी पुनित्ता नहीं है. उकिया जी, हमने अपनी तरफ से आपका नाम विधायक कैंडिडेट के लिए पार्टी को भेज़ दिया है. बाकी आगे जो होता है देखते हैं. अरे चचा, आपने कह दिया तो पार्टी आपकी बाद टाल सकती है, क्या? नहीं न? हाँ, उमीद तो है. महंदर बाबू, उमीद पे जीना हमको बिल्कुल पसद नहीं है. बाके पार्टी वोलंके भी हमें फोन आ रहे, फोर्स करने हो. जो भी बाते हैं, जल्दी से क्लियर करें. बाइया जी के रुतबे के बारे में तो आपको बताई होगा. है ना, निर्दलिये भी लडेंगे, तब भी जीत का जंडा, गाड ही देंगे. फोन का यह नहीं उठा रहे हैं, जीजा जी. अरे! ऐसा नहीं है. इनकी पकड़ बस अपने इलाके में हैं, बाकी दुसरे इलाके में और लोग भी हैं, मैं अंदर भाईया बिलकुल साही बोल रहे हैं. अवकाद है तो अपना पार्टी का कंडिडेट उटार के देख, जमानत नजब्त करा दिया, तो हमरा नाम भी हेमरास सिंग नहीं. अउठ यहां से, उठ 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 चुब कर हैं मो, जा तो गाड़े में जाके मैट उठ उठ, चल जा. इसकी बात के बुरा मत मनिएगा, अचा मैहिनर बाबो, एक बात हमको बता दीजिये आप, यह इलाका हमारा है, यह बात आप भी तुमानते हैं ना? हाँ, बिल्कुल. अपनी पार्टी वलों को जाके समझा दीजिये, अगर हम केंडिडिट ना होए, तो हमरे इलाके में आपके पार्टी का पोश्ट तो दूर की बात है, एक छोटा सा बैनर तक नहीं लग पाएगा. हाँ ना? जी. सुनिये, महिंद्रवाब. उनको जाकर आप यह समझाईए, अगले दो दिन में हमको फैसला चाहिए. अगर हम हमारा फैसला लिये ना, तो थोकर चाटने के में दुबारा अधत नहीं है. जी, प्रणाम. एक एक को पकड़ के कूट देंगे, अगर एक कभी आवाज आया तो अब. पकल करते था है सब. यह बार बार घंटी पर घंटी टंटनाय जा रही हो, का बात है? अपना स्कूल में ना नई का टीचर आया है, और हमको धमकी दे रहा है. धमकी? हाँ, कह रहा है कि रोज स्कू कर दीजिए. हम दू दुगो स्कूल को कैसे अब अके लिए-कले समाल लेंगे? तो तो अब तुम लोगों में इसे कौन बताएगा? भारत की राश्रपती कौन है? हम बताए मेडम. ए गुल्वा, ज्यादा नोटंगी मत कर. तुम उसे बोलने क्यों नहीं दे रही? मेडम, पूरे स्कूल का सबसे गधाहा लड़का है. इसको कुछ नहीं आता है. बस दिन बर मस्ती सूचता है. पिंकी दिदी हमने कुछ बोलने ही नहीं देती है. अच्छा, तो फिर तो तुम ही बताओ. हमारे देश के राश्रपती कौन है? हम नहीं है, आप नहीं है. बताएगे स बताश्रपती पूजाए. रामनात कोविंद. रश्मी जी. जी. आपने अपने ओफिस में बात कर ली? हाँ. तो क्या आप पूरे पंदरा दिन यहीं रुकने वाली हैं? डेफिनेटली. क्यों? कोई प्रॉब्लम है आपको? अरे नहीं जी. अब तो सारी प्रॉब्लम ही सॉ अब देखिएगा ये स्कूल कैसे एक आइडियल स्कूल में कन्वर्ट होगा? मैं कुछ समझी नहीं. बहुत जल समझ जाईएगा. सर ये मुकी आई है ना? सही टाइम पे इंट्री ली है इसने. आये देखते हैं. चलते हैं. जी प्रणाम. जी प्रणाम. जी प्रणाम. इको नहीं? ये जी मैं अमित. यहां के स्कूल का नया टीचर. वाह. मास्टर जी. कोई नहीं आता है. कोई चला जाता है. आम को तो. वैसे आप यहां के मुख्या जी है ना? कोई सक है का आपको? अरे नहीं जी प्रणाम. वैसे बड़ी लंबी उमर है आपकी. आपी के बारे में बात चल रही थी. का? वो खेर छोड़िये. इन से मिलिये. ये रश्मी जी है. नमस्ते जी. और इनके कैमरा परसन मिस्टर जॉन. नमस्कार. ये दुनों मीडिया से है. अपने स्कूल की रि रिपरिंग का काम चल रहा था? हाँ. वो घर का रिपरिंग का काम चल रहा है ना? तो एक दो दिन के लिए हम दे रखवा दिया. बस बाकी कुछ नहीं. तो काम पूरा हो गया? अरे मास्टर, क्या मजाक बे? ये मजाक नहीं है. ये लोग सीरियसली ही पूछ रहे थे कि कब तक आपके घर का काम पूरा हो जाएगा. एक हाथ दो दिन में पूरा हो जागा. बाद में हम रख देंगे है ना? आपकी जो साली साहिबा है, यानी इसकूल की मैडम, वो स्कूल क्यों नहीं आती? आपने का जबाब दिया? जी मैने बता दिया कि उनकी तब्यत आज ठीक न मुझे इसा लगते कली आप परसो तक तो आज आएगे, स्कूल जॉइन करी हो, तो हम चले है? जी. ये मुकिया की छट पटा हट देखके बड़ा सुकून मिला मुझे, जेकिन आने वाले खद्रे का डर है थोड़ा. उदू कवडी का मास्टर ससुरा, आपको भिगा भिगा के जूते मार रहा था, और आप चुक चाप खाले होकर सुन रहे थे. एक बात बताएं, भीया, ये विधायक बनने में इतना नाटक है ना, तो आप मुखिया एच्छे हैं, कम से कम इजट तो बनिये ना. आगल मद बन, किसके सामने इजट की बात कर रहे है तो? मिडिया व और हाँ, आज से मिड्डे मिल खाने के बाद, कोई भी स्कूल से बाहर नहीं जाएगा. ठीक है? जी सर्ब. और जिसके भी घर वालों को, इससे दिक्कत होती है, उसके घर वालों से आकर के मैं बात करूँगा. और वैसे भी हम तुमारे काउंकल आई रहे हैं. सुनाएं कि क लेके आए हम हर्मुनियां, घर से निकलो मुन्ने मुनियां, अब इसकूल चलो तुम. इसकूल चलो तुम, इसकूल चलो तुम. यहां तुम बैठे हो घरों में, और चान्त पहुची दुनियां, अब इसकूल चलो तुम. दिल्ली डंडा चुआ चुई, आँख में चौली खेलो तुम. नहीं रोकने आये हम ये गुड़ा गुड़ियां ले लो तुम. गुड़ा गुड़ियां ले लो तुम. खाली खेल नहीं है जिन्दगी, समझो रुनिया धुनियां अब इसकूल चलो तुम. इसकूल चलो तुम. इसकूल चलो तुम. का, खा, गा, खा, का, खा, गा, गा, ए, बी, सी, डी, बन्तु थिरी को जानो. छुपे है तेरे अंदर अब सर बाबू तुम पहचानो. बाबू तुम पहचानो, बाबू तुम पहचानो. अरे अब सर बीता जाए पल-पल, अब सर बीता जाए पल-पल, बजे घंटी टुन टुनियां अब इसकूल चलो तुम. इसकूल चलो तुम. माना हमने पढ़ लिख के अर कोई कलेक्टर ना बनता अर कोई कलेक्टर ना बनता। बिना पढ़ा कोई एक कलेक्टर बतला दे हमको जनता। किसकी किसमत कब करवट ले क्या जाने ये दुनियां अब इसकूल चलो तुम. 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 अरे वा मास्टर साब. आपने तो कमाल ही कर दिया. हमने क्या किया कमाल तो उन्होंने किया है. हम तो उमीद ही खो बैठे थे. अरे चचा पता है का हुआ? मुखिया न. इनके डर से उका हुआ जी? फुस हो गया. इसकूल में भूसा नहीं था रखा हुआ. लेकिन यह मेरी नहीं. इनकी वज़े से हो पाया है. मैं तो बस अपना ड्यूटी करने आए थी. लेकिन अब काफी मजा आ रहा है यहां पे. गाओ के मिट्टी के बात ही अलग होती है मैडाम. वैसे एक बात करनी थी आपसे. आपका घर काफी बड़ा है. मैं सोच रहा था कि आप यहीं एक कमरा किराए पे दे देते, तो मुझे स्कूल जाने आने में काफी आसा नहीं हो जाती. मैं हर मैंने किराए आपको टाइम से देते रहता. अरे गाओ में किराए पे मकान कौन देता है? आपने इसको पढ़ा दिया किजिए. इसको पढ़ने का बहुत शौक है. बाके हम आपके रहने के इंतिजाम कर देते हैं? अच्छ. हम भी डेली से आये हैं. अगर हो सके तो हमारे लिए भी एक कम्री का इंतिजाम हो जाता तो बहुत महरबानी होती. अब हम आप दोनों के रहने के इंतिजाम कर देते हैं. बोलिए. खुश. थैंक यू. दादा जी, दादा जी, मम्मी ने बोला है कि खाना रेडी है. ओके, हम अभी आते हैं. God bless you. जा भग जा. यह पिंगी का छोटा भाई है. यह छोटा भाई है. यह किस स्कूल में पढ़ता है? आप तक तो मुख्या के स्कूल में जाता था. लेकिन कल से आपके स्कूल में आ जाएगा. अच्छा, अच्छा. अमिच जी, आप यहां अकेले क्या कर रहे हो? अरे, रश्मी जी, आप बस यह गाउँ देख रहा था. वैसे, यहां आने से पहले क्या करते थे आप? दो साल पहले तक तो मैं पकोड़ी बेचा करता था. वाट? हां, रांची शेहर में एक बस्टैंड की बगल में पकोड़ी की दुकान थी. वहीं पर वहीं पकोड़ी बेचा करता था. तो मिस्टर पकोड़े बेचते बेचते यहां कैसे आ गए? बहुत लंबी कहानी है. फिलहाल मेरे पास तो वक्त ही वक्त है. दरसल मेरे घरवाले मेरी शादी करवाना चाहते थे. अच्छा? हमारी लक्षमी गाय है, गाय. अच्छा? हमारा आमिद भी किसी बैल से कम नहीं है. क्या कह रहा है? अरे मतलब मैनती है. पता है यह चाता तो छोटी मोटी नौकरी तो कपका कर लेता? लेकिन नहीं, इसका तो एक ही टार्गेट है आयस अफसर बनने का. उसी की तयारी में जी जान से लगाए. आ, मुझे तो अभी से इसके चेहरे पर आयस अफसर वाली चमक साब दिख रही है. तो हम आपकी तरफ से यह रिष्टा पक्का समझें? अरे यह रिष्टा पक्का ही है, बस दान दहेच का थोड़ा प्रॉब्लम ना हुआ तो. अरे भाई साब, अगर मन जच जाए, तो पैसे कौड़ी गिली रिष्टे नाते थोड़ी तूटते हैं, इसी में आगे पीछे करके अडजेस्ट कर लेंगे. लेकिन साब साब बात हो जाती तो. अरे वो भी हो जाएगी, पहले लड़का लड़की एक दुसरे को अच्छी तरह से पसंद तो कर ले, ये भी बात सही है. तो बेटा अमेत, तुम होने वाली अपनी धर्म पत्नी को अपना घर दिखाओ, बाकी की बात हम यहाँ कर लेते हैं. बात कर ली ना. जाओ बेटा लक्ष्मी. आप जानते हैं, हमारा ना, बच्पन से एक ही सपना रहा है, कि हमारा शादी किसी I.S. अफिसर के साथ ही हो. लेकिन मैं I.S. अफिसर नहीं हूँ. अरे नहीं है तो क्या हुआ? हो तो जाइएगा ना. और इसमें मैं आपका पूरा सपोर्ट करूंगी. आपका चाय, नाश्ता, खाना, पीना, कपड़ा लत्ता सब कुछ संभाल लोंगी. बस, जब आप अफिसर बन जाएगा ना, तो आपनी लाल बत्ती वाली गाड़ी में हमको रोज घुमाईएगा. वो क्या है ना, लाल बत्ती की गाड़ी में घुमने का मज़ा ही कुछ और है. एक मिनिट, आपको मुझसे शादी करनी है या किसी आईएस ओफिसर से? अब आपसे शादी हो जाएगा तो दोनों ही हो जाएगा ना. अब आईएस अफसर की तैयारी कर रहा है, आप ही बता दीजिये, आपने भी तो कुछ सोच ही रखा होगा. जी भाई साब, हमने सिर्फ दस लाग सोचा है, उससे ज़्यादा नहीं. उपर वाले की दया से सब कुछ है अपने पास, हमें तो इज़त की पड़ी है, लोग क्या कहेंगे? अजी लोगों का छोड़िये, अब तो हम आपस के रिष्टेदार होगे. बाकी बारातियों के आउभगत में कोई कमी नहीं मिलेगी आपको. और एक बात बदा दें आपको, हमारी बेटी शाक्षात लक्षमी है, देखेगा, उसके कदम आपके गर में पढ़ते ही, दामा जी का I.S. का एक्जाम भी क्लियर हो जाएगा. मैं कोई I.S. तो दूर, किसी कलर के जॉब की भी तैयारी नहीं करता, एक पकोड़ी की दुकान है मेरी, धन्दा अच्छा चलता है, आपको कभी किसी चीज के तकलिफ नहीं होगी. तकलिफ नहीं होगी, अब हम पकोड़े वाले से शादी करेंगे, पापा! रुकिये? पापा, ये लोग चीटर हैं, चीटर! लड़का कोई I.S. वा.S. की तैयारी नहीं कर रहा है, ये पकोड़े बेचता है रोड़ पर. जी, रोड़ पे नहीं, दुकान है मेरी बस्टैंड की बगल में. अरे शर्म हानी चाहिए आप लोगों को, पकोड़ा चाप लड़का को, आईजे सॉफीसर बता कर, हमारी पच्चे की जंदगी बरबाद कर रहे हैं. ऐसा नहीं है, इसकी दुकान जरूर है, लेकिन ये तैयारी भी कर रहा है. मैं कोई तैयारी वहरी नहीं कर रहा है. अगर एक शब्द भी मेरे घरवालों को खिलाब बोला ना, तो तेरी जुबान खिश लूँगा. चलिए, निकलिए यहां से. निकलिए यहां से. पेश शरम. जैसे कैसे लोग होते हैं. आइस अफिसर बनेगा. बेटा, तु जैहर क्यों नहीं दे देता हम लोगों को? अरे, बार-बार जलील होने से तो अच्छा है. एक बार जैहर खाके बर जाएं. अद्ध कर दिए इस लड़के ने. मुझे तो ये समझ में नहीं आता, कि आप लोग जूट बोल करके मेरा रिष्टा क्यों करवाना चाहते हैं? क्योंकि कोई भी खांदानी आदमी एक पकोड़े वाले से अपनी बेटी का साधी नहीं करना चाहता. अब तक कम से कम दस लोग ठुकरा चुक है तुमको, बड़ी मुश्किल से जूट बोलकर इन लोग से रिष्टा तै किया था, लेकिन तुम्हें हरिस्चंद्र बनना है न? अरे पकोड़े बेच कर, इमानदारी से पैसे कमाता हूँ, इसमें शरम की क्या बात है? अरे इने तो फक्र होना चाहिए, कम से कम तैयारी के नाम पे इने लूट तो नहीं रहा हूँ, पहली बार ही एक्जाम में बैठते हुए मुझे पता चल गया था, कि कॉंपटिशन फ अरे समाज में कहीं खड़े रहने लैक नहीं रहे गए हम लोग, क्या फाइदा हुआ तुझे पढ़ा के लिखा के इतना, अरे यही सब करना था, तो बचपन से किसी अलवाई की दुकान पे बैठ जाता, बेटा, हम लोगों की इज़त का तो ख्याल कर लो, ममी जुड बोल मैं आसा नहीं है मामा जी, और आज किसी कॉंपटिशन में बैठने से डरता हूँ, तो उसकी असली वज़ा हैं आप, ऐसे घूर के क्या देख रहे हैं, वो आप ही है ना, जो मेरे हार एक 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 समय में परशा लेके खिड़कियों पर लड़का करते थे, अब किसी कॉं आने लगा, अपने आपको अम्मानी समझने लगा है, आप शांत हो जाए जीजा जी, मुझे इससे बात करने दीजिए, चलो माना उस वक्त मुझसे गलती हुई, लेकिन अब, अब क्या, वक्त गुजर चुका है, दुबारे से मैं पूरी पड़ा ही नहीं कर सकता, कख गग आज मैं अपने पैरों पे खड़ा हूँ, कई लोगों को रोजगार दे रखा है अपनी दुकान पे, और क्या रखा है प्रामेरी स्कूल का टीचर बनने में, मास्टर साब कहते हैं बेटा, मास्टर साब, पकोड़े वाला कोई नहीं कहता, आज तुझे फैसला करना ही पड यदि आप लोगों की, यहीं इच्छा है तो यहीं सही, तू सही में जहर देने जा रहा है इन लोग को, नहीं, खुद जहर पीने जा रहा हूँ, अच्छी खासी चलती हुए दुकान पर ताला मार कर, जिपलों मैं के पड़ाई पूरी करने की बात कर रहा हूँ अमिज जी, I'm really sorry किस बात के लिए? मैंने आपको बहुत गलत समझा और बहुत गलत तरीके से ट्रीट किया आपको तो मैंने कौन सा आपके साथ सही ट्रीट किया? ठीक है, फिर लिव इट अब आप ये बताएए कि नेक्स प्लान क्या है आपका अब देखते चाहिए कल से जंग लगे सब ताले तोड़ो ठूप बने हम, छाओ बने हम, मिले नई पहचा पंख में है नई आसमा, अब है नई उड़ा कि अब देखते लिव लगे सब देखते लिव लगे सब दोड़ो सब कुछ लगता रंग बिरंगा सब कुछ है वदला वदलासा मासूमों की आँखों में है इक लम हा ठेरा ठेरासा इस लम हेने देदी हसकर एक नई पहचा थूब बैने हम, छाओ बैने हम, मिली नई पहचान पंख में है नरा आसमा, अब है नई उड़ा बच्चों के पास किताबे नहीं, पढ़ाने बहुत दिक्कत हो रही है देखें सर, हम आपके समझ सा समझते हैं, लेकिन किताबों का पैसा आएगा तब ही तो मिलेगा ना सर, गौवर्मेंट के फंड से पैसा तो निकली जाता है, देर से वेर किताबे भी आ जाती है लेकिन समय से किताबे नहीं आने से जो बच्चों का नुकसान होता है, उसकी हम भरबाई नहीं कर सकते हैं इसलिए सर, आप प्लीज कुछ कीजिए न अरे कैसी बात करते हैं आप अरे भई, उपर से ही पैसा लेट आता है, तो हम का कर सकते हैं, बताईए देखिए आप एक काम किजिए, फिला तो पुरारे किताबों को पढ़ा कर काम चला लीजिए जैसे फंड आजागा नई किताबे ले लीजिएगा वो तो सर हम करी रहे हैं, लेकिन लेकिन कुछ नहीं हमरा समय बर्बाद मत किजिए आप और जो कुछ भी बोलना है, जल्दी बोलिए सर, वो मिड़े मील का भी पैसा नहीं आया, चार महिने से हम दो बार एप्लिकेशन दे चुके हैं, ये देखिए हाँ, तो इसका भी फंड आ जाएगा, तो मिल जाएगा, काहे चिंता कर रहे हैं सर, आप बच्चों को ये नहीं कहे सकते न, कि जब फंड आ जाएगा, तो चार-चे मैने का खाना एक कटा खा ले न, उनको तो डेली खाना चाहिए न हाँ, तो दे दीजी न, हमने कम बना किया आपको, आज दी तो कल पैसे तो मिली जाएगे न आपको सर, आप तो दुकान दारों ने भी उधार देना बंद कर दिया है एक बात बताईए, जब आप लोगों की तंखा नहीं मिलती है, तो आप लोगों के घर पर खाना बनता है कि नी बनता है बनता है न, तो फिर स्कूल को भी अपना घर समझ लीजे, अरे मैनेज कर लेजी न कुछ दिन सर कब तक मैनेज करें, मैनेज ही तो करते आ रहे हैं, तीन महिने से हमारी भी तंखा नहीं मिली बहुत परिशानी हो रही है अरे तो आप क्या चाहते हैं, अपने घर से पैसे लाकित दे आपको नई, नई, बच्चों की सारी जिम्मिदारी तो इन टीचर्स के ऊपर है, आपको तो बस सरकार ने सालरी देने के लिए बैठा रखा है अरे हम तो आप लोगों को अपने सिस्टम का हिसा समझ कर छोड़ते जाते हैं और आप लोग है कि राशन पाली लेकर हम रही उपर चड़ाई कर देते हैं वो तो हम करे गई, क्योंकि यही तो हमारा ड्यूटी क्या, मैं कुछ समझा नहीं सहरे वी आर फ्रॉम एनाई निउस अगर बच्चों के किताबों का पैसा और यहां तक की मिद्डे मील का पैसा सही समय पर नहीं मिल पा रहा और फिर भी आप कुछ नहीं कर सकते तो फिर आप इन्हें लिखकर दे दीजे कि आप कुछ नहीं कर सकते या तो फिर आप हमारे कैमरे पे ही बोल दीजे जॉन कैमरा निकाल एक एक में, प्लीस, प्लीस, रुखे, रुखे सर आप मुझे आपकी अप्रिकेशन दे दीजिए आपके जो भी रेक्वर्मेंट्स है मैं कुछ करता हूँ दे दीजी मुझे दीजी ये लीजे दीजी मुझे ठीक है मैं बात करता हूँ अब है मैं युद्धा इतना डीटिल में बात करने की का जरूत है महंदर बाबो हम आपको जानते हैं आपके बात को काट के पार्टी को अपना नुकसान थोड़ी करना है है ना दूसरी बात ही अच्छा सुनिया ना हमारा एक जरूरी फोन आ रहा है हम आपसे बात में बात करते हैं आपना बस जीजाजी अपने पार्टी पॉलिटिक्स में ही लगे रही है और इस सरकारी स्कूल में इन लफगे बच्चों को समालते समालते हमारी जौन ही चली ज संबालो हम कुछ करते हैं और सुनो मिठाई बाटने के बहांने हम स्कूल आ रहे ना तो वहां के हम आपसे बात करेंगे ठीक है मैडम वो गुलवा किसको पंड़नी नहीं दे रहे क्लास में अरे तो का करें हम पाबारे बाबा गाव अपना घर अपना बच्चे भी अपने फिर विद्याले क्यों न हो वाह मास्टर जी ये पूरी स्कूल का तो नक्सा ही बदल दिया आपने जी ला भई मुझ मिठा करो मास्टर जी को खिलावा मिठाएं बहुत बढ़िया गिया यह सब आपने मैं खालूँगा थेंक्यू अरे थेंक्यू थेंक्यू मैं खालूँगा अच्वाम ची कहा है वो आपके मैडम साहबा जी सब अंदर ही है अच्छो, आरे वाह, नमस्ते, ला भाई, मैडम का मुझ तो हम ही मिठा करेंगे, लेजिए, अरे मेडम मुझ मिठा करिए, खा लेजिए, साबास, वाह, लट्डू तो खा लिया आप में, हमको पूछा तक नहीं किस खुशी में हमने आपको खिलाया, किस खुशी में? विधायक बनने वाले हैं, है ना? इतने से काम नहीं चलेगा, मैडम, हमरे चुनाव प्रचार में रिपोर्टिंग करने के लिए आपको आना होगा, आएंगी ना? जरूर. का बोल आपने? जरूर आएंगे हम. जरूर आएंगे मैडम, आप तो हमारे जीत पक्की, है ना, मास्टर जी? ये विधायक का टिकेट फाइनल होने के खुशे में शाम को पार्टी रखी हैं, हां? आज आईएंगे हैं सब लोग? आँ नहीं पड़ेगा. चले? ठीके. चले बड़ा. मुखिया के पार्टी में आप लोग को भी बुलाये था? जी. पर आप लोग गए क्यूं नहीं? अरे हमें क्या करना है उन गुंडे मवालियों की पार्टी में जा करके? मानना पड़ेगा, सर. मुखिया के साथ दुश्मनी लेनी सब के बस की बात नहीं है. असल में हमारे डर ही उनकी ताकत होती है राय साब. हम डरना छोड़ दें, वो डराना छोड़ देंगे. आप सही कह रहे हैं, सही बात है. तो सर, आप उन लफंगों से डरना कब छोड़ रहे हैं? जी. सर, ये पिंकी को रास्ते में तंग करने वाले गुंडों की बात कर रही हैं, है न? जी. आप उनसे डरके अपनी बच्ची का भविश्य बरबात कर रहे हैं. आप मेरी भी मजबूरी समझिये. इसका बाप जो है न, देश की रक्चा के लिए बॉर्डर पे खड़ा है. और इसकी रक्चा के लिए न, सारी जिम्मदारी हम जैसे हार्ट पेसंट की है. अब इस बुढ़ापे में हम कैसे लड़ेंगे उनसे? आपको लड़ने की कोई ज़रुरत नहीं. आप बस उन लड़कों का नाम दे दीजे. मैं उनके खिलाफ रिपोर्ट लिखवाती हूँ. रिपोर्ट लिखवाने के बाद? कुछ नहीं होगा, सर. यदि ये रिपोर्ट करेंगी, तो पुलिस वालों पे भी प्रिशर बना रहेगा? जी, आप टेंशन मत लीजे, बस उन लड़कों का नाम मुझे दीजे. और पिंकी को स्कूल भेजने की तयारी कीजे. दोन बड़ी, सर. बहिया, एक बात बताएं, बुरा मत मानिएगा. आप विधायक बनने के जक्कर में न, अपना सारा एक जत्मतिया पलीद कर ले रहे हैं. क्या है हेमो? नेतागिरी में ऐसे होता है, सर. चुनाओं के चैरफस मेंने पिले हम लोग सरी दुनिया के सामने यू ऐसे हाज जूड़के खड़े रहते हैं. चुनाओं के बाद. चार-पांच साल तक दुनिया हमारे सामने ऐसे हाज जूड़के खड़े रहते हैं. यह जो कालर बनर टाइट करने के जो बात करना है, तो अगर इसमें हम लोगा टक गए, जमानत तक जब तुझे ही हमरे. वस्त अभी आप ही गए थे न सबको बुलाने के लिए. आजाओ, आजाओ. लेकिन आया कोनों नहीं? वो लोगों के आने ना आने से हमको कँ फर्क पड़ता है? यही तो बात है ना, कि आपको फर्क है नहीं पड़ता है? आपको तो इतना भी नहीं पता है कि अपने स्कूल के सारे बच्चे धीरे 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 करके सरकारी स्कुल में जा रहे हैं बात का वो जो आए ना का है उसका नाम सरा रिपोर्टर एक बार ये अपना गाउं छोड़कर उसको जाने दे हम तुम्हें कहते हैं जितने गए ना बच्चे सब स्कूल छोड़के सब वापस आएंगे लिख के देता हूँ यही तो बात है न भईया आप खाली बातों से अपना कॉलर टाइट करके घूम रहे हैं चुपचाप बैठे हुएं लेकिन हम चुपचाप नहीं बैठेंगे किसी भी कीमत पर तो कुछ नहीं करेगा कम से कम इलेक्शन की ये जो चारपस मेन हैं न कुछ नहीं करेगा तो समझ गया भईया जौन बता रहा था कि कल आप लोग जा रहे हैं जी ऑफिस से फोन आया था कल हमको निकलना ही पड़ेगा और वैसे भी आप तो अपना चालेंज जीती चुके हो मुझे कभी हार जीत की पड़ी ही नहीं थी रश्मी जी लेकिन हाँ स्कूल में बदलाव जरूर लाना था और वो आपके बगैर बहुत ही मुश्किल था जो भी हो आप खुश तो हो ना हाँ लेकिन आप इतने दिन साथ रहें तो आपके जाने के बाद मेरे जाने के बाद क्या कुछ नहीं कुछ न कहीं इसी बात है हमसे कहीं जाए ना कुछ है वजा जो इश्क का इजहार हो पाए ना कुछ अजनदी एहसास है जो दिल ये रह पाए ना हम दो किनारे हमारे धर्मिया मेलो की है दूरिया कोई न जाने हमारा कारवा ले जाए पल में कहा कुछ पल कोटेरा साथ मिला तो जैसे खुदा की रहमत हुई मालिं तुझे ये अरमान ऐसा जैसे हो पूरी हसरत कोई हर खाब पे रंग चड़ता नहीं है हाथों में पानी थमता नहीं मैं बिन तुम्हारे भुसूना आसमा उड़ते परिंदे न जाए कोई न जाने हमारा कारवा ले जाए पल में कहा पडाम कर दे मास्टर जी जिस चड़िया के चक्कर में आप कव्वे की तरह काओ काओ कर रहे थे वो चड़िया तो आज होगी कल क्या होगा मास्टर जी आपका ना भाई समझा रहे जो मारा स्कूल है न वो बहुत ताए खूण पसीना के कमाईसर बनाये हुआ है उसको नुक्सान पहुचाएंगे ना, तो बरदाश नहीं होगा मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ, मैं तो बस अपनी डूटी कर रहा हूँ अबे चुप सर्वा जब इगाओं का बच्चा लुग पढ़ाई के लिए तरस रहा था तो हमने स्कूल बनवाया अब उनको सिच्छा भी अच्छी मिल लई तब कहा है उंगली कर रहे हैं भाई साब अरे माना कि आपने स्कूल में सुधार किया है लेकिन इसका मतलबी थोड़ी ए खमरा स्कूल का बच्चा खीच लेंगे सरकारी नो कर रहे न आप बया सरकारी नो कर रहे न तो चाहे एक बच्चा को पढ़ाईए चाहे सो बच्चा को सरकार आपको तनख्वा उतना ही देगी समझ रहे न देखे मिस्टर मैंने कुछ नहीं किया बच्चे अपने घरवालों की मर्जी से आपका स्कूल छोड़कर यहां आ रहे है इसमें मेरी क्या गलती है अरे विद्या के मंदिर को व्यापर का अड़ा बना दिया है आप लोगों ने सेवा में शिरिमान आचारे महोदे सविने निविदनिया है कि प्रार्थी के स्कूल से आप यह जितने बच्चे लेकर आए हैं उन्हें वापस कर दीजिए वरना प्रार्थी आपको बीच चौरा है पर खड़ा करके इतने डंडे मारेगा इतने डंडे मारेगा इतने डंडे पना चल भे जी मैं अब चलती हूँ नमस्ते जो जो बच्चे प्रापर युनिफॉर्म में नहीं आये हैं वो लाइन से बाहर निकलिए जल्दी बाहर निकलिए जल्दी बाहर निकलिए देख रहे हैं बईया पहली से पांच में तक के बच्चे लगबग आधे ही रहे गए अरे मूं का होता बईया या तो आप कुछ किजिए या हमको करने दीजिए वरना हाथ पे हाथ रखके बैठे रहेंगे ना तो इसकूल पर ताला मारना पड़ जाएगा एक दिन इससे कुछ नहीं होगा भईया आप समझ नहीं रहे हैं समझ तो तुम नहीं रहे हो इलेक्षन हमारे सर पर आए वो जो है न सलाब मास्टर वो पूरे गाव वाले के लिए हिरो बन बेठा हुआ है अभी उसके खिलाफ़ों कुछ करने के कोशिश करेंगे न तो पूरे चुनाओ का समझ गे कभी तो हमरे दिवाक से सोचा करोनों मेरे भाए आजा अरे भईया चुनाओ चुनाओ के चक्कर में हमरा बंटा धार हो जाएगा एक दिन सर पर नाम का हुआ सर न्यूज वाली मेडम के याद आ रही है का अरे नहीं बस ऐसे ही अच्छा बच्चों का खाना हो गया बच्चों का खाना तो हम बना देंगे बात को मत पलट ये एक बात भोलें हाँ बोलो लगता है आप उनको लाइक करने लगे है अरे नहीं कहां वो और कहां मैं अरे तो उससे का फरक पड़ता है दिल तो बच्चा होता है उसको थोड़ी पता है दुनियादारी एक बात बोलें हाँ बोलो बोल दें हाँ हाँ बोल दो ओ मैडम भी आपको लाइक करने लगे है अरे नहीं यार तुम भी ना कुछ भी बोलते रहते हो देखे फोन बज़ रहा है उन्हीं का फोन होगा देखे आप चेक किजी अंतर्यामी है हम देखे एक काम करो तुम देखो ना बाहर बच्चों की लंज का टाइम खतम हो रहा है तुम चलो मैं आता हूँ अपना ही समझे हमको आप अरे हम अपना ही समझते हैं तुम चलो ठीक है हेलो कैसे हैं आप जी मैं ठीक हूँ आप बताई मैं भी ठीक हूँ बहुत मिस करती हूँ आप लोगों को मैं भी बहुत मिस करता हूँ आप लोगों को अच्छा, अब एक काम की खबर सुनिए आज रात आट बजे N.I. News देखना मत भूलिएगा क्यों? स्कूल वाला रिपोट आने वाला है क्या? हाँ, लेकिन कुछ खास है उसमें देखना मत भूलिएगा और सब को देखने के लिए बोल दीजेगा ठीक है? जी, ज़रूर बाई नमस्कार, मैं रश्मी हजारिका आप सब के सामने एक ऐसी स्टोरी लेकर आई हूँ जिसके बारे में सुनकर भी आप हैरान रह जाएंगे ये कहानी है एक ऐसे प्राइमरी स्कूल टीचर की जो कभी पकोड़े बेचा करता था लेकिन जब वो रामगर के एक छोटे से गाव पोचरा में टीचर बन कर आता है सही में पहले पकोड़े बेचते थे? जी आपने कभी बताया नहीं? आपने कभी पूछा नहीं चलिए अब हम न्यू सुन ले सुनोगी? ओन करूँ? हाँ एकदम बधाल पोचरा के सरकारी प्राथमिक विद्यालय को उन्होंने अपने इच्छा शक्ती और महनत के बल पर बदल कर एक आदर्श स्कूल कहलाने के लायक बना दिया लेकिन ये सब इतना आसान नहीं था उसे उस गाउं के मुख्या गजराज सिंग से सीथे टक्कर देना पड़ उसकी और उसके भाई की धमकिया भी सुननी पड़ी लेकिन वो डरा नहीं और मात्र पंद्रा दिनों में उस स्कूल को बदल कर एक आदर्श स्कूल बना दिया अरे? कहो? हलो? हलो? हले सर्, आप तो हीरो बन गए? अब मुझे भूल तो नहीं जाओगे? आपको पता है आपने क्या किया है? क्या किया है? इस रिपोर्ट के बाद उस मुख्या के एलेक्शन लड़ने पर भी सवाल उट खड़े होंगे तो होने दीजे न, आप क्या चाते हैं? कि उस मुख्या जैसे लोग MLA बन कर आए? उसके MLA बनने ना बनने से मुझे कोई फरक ने पड़ता लेकिन मेरा ये मानना है कि इस रिपोर्ट के बाद वो हमारा जीना हराम करतेगा हम, तो आप डर गए उससे हाँ, डर गया क्योंकि हम मुख्या जैसे लोगों से बेवजा लड़ाई करने नहीं आए हम यहां बच्चे पड़ाने आए अपनी कायरता चुपाने का अच्छा बहाना है आपको जो समझना है, आप समझीए जेकिन मेरा यह मानना है कि जो आपने किया है न वो ठीक नहीं किया हाँ तो ठीक है, आज के बाद मुझे कभी फोन मत कीजेगा जे महिंदर बाबू आज का पेपर पड़ा पढ़ लिए लेकिन टेंशन मतल देजी, असब ठीक हो जाएगा उपर से ओडर आया है, आपका टिकट कैंसिल करने के लिए क्या? जी हाँ, अब मुझे से कोई उमीद मत रखिये लेकिन महिंदर बाबू हुई है जो अब ये कुछ हुआ, ये गलत हुआ है टिकट तो समझी है, अब आपके हाँ से गई आप पर पुरा बरोसा है बात को समझने की कोशिश करिये कहने का मतलब ये है हमारा कि आप कुछ करेंगे ना बात को समझने की कोशिश करिये मुख्या जी बहुत सारे लोग थे, हमने बहुत कोशिश करके आपको टिकर दिलाया, और अब तो पाटी वाले भी मेरी नहीं सुनेंगे, क्योंकि उनके लिए भी इमेज की बात है, आगे, बताएंगे, बताएंगे, तो तो अलिए गाड़े सोता, भईया अमरी बात तो सुली जैए, आजओ, आजओ, गजदां जी, जिस सर्सेफ के भाई ने स्कूल मास्टो के खुले हम ध़मकी दीती, उसके बार में आपको क्या कहना है, लिए ना कटा दिस्ने हमरी और हमन किसे पढ़ाई करें वह अच्छी शिक्षा प्राप्त करें यही तो ना बचों का भविश्य हम बहतरीन देख सकें इसलिए तो हमने किया ना तो फिर जब स्कूल के अलत सुदर रही थी यह धंकी किस बात की दे रहे थे अभी हमको कहें पूछ रहे हैं इससे पूछी ना आप गिरपतर करो इसको सरे आम गुंड़ागरती करके हमरे इच्छत उतरने पे तुला हो ए ना करो गिरपतर इसको अरे मुखिया जी मगर किया का है अक बार पढ़ते नहीं टीवी देखते नेक आप हमरे स्कूल के मास्टर उनको धमकी देशने मुखिया जी एक धमकी के चक्क और में हमीका रिस्त नहीं कर सकते हूं सब्सक्राइदemy अगलब आ के बाहर जाके बड़ा कांड करके आये तब सको गिरबतर कि जैगा अरे ऐसा नहीं है मुकिया जी तो जब तक कि ये खिलाब कोई हमारे यहां रपट दर्जिना कराएगा तब तक हम इको गरपतार नहीं कर सकते हम कर रहे हैं लिख लो हम कर रहे हैं ना लिखिए अरे मुखिया जी आप इतने समझदार हैं और आपके नाम की कंप्लेंट पर हम इको कारेंगे तो आप एक काम करो पूमास्टर का नंबर ह हम को दो हम मुखा कॉल करके अभी यहां बुलाते हैं अधि अधि अमीजी अमीजी प्लीज एक मिनिट प्लीज आईए मस्टर जे सर नमस्कार नमस्कार मैं अमीद आपने फोन किया था हूं आई ना बैठे है ए उठ उठ आईए बैठे है कोई बात नहीं सर कोई बात नहीं मैं कर लेता हूं बताईए सर यह तुमको दमकाय है का हां लेकिन वो तो बस वैसी खोकली दमकी थी उसके बाद मेरी और इनकी कोई मुलाकात नहीं हुई इसलिए मैं कोई कम्प्लेंट नहीं करना चाथा देखो मास्टर जी कबणाने की कोई जरूरत नहीं है हम आपके साथ है और मुख्या जी तो हैं यह आपके साथ फिर जी यह तो इनका बड़पन है वैसे सर मैं कोई कम्प्लेंट नहीं करना चाहता तो पर ठीक है जाओ अरे मुख्या जी जब आपके भाई के खिलाब कौनो कम्प्लेंट नहीं है तो हम इक काई को अरेस्ट करें तो आप ले जाओ अपने भाई को ठीक है सर फिर चलते हैं अरे अमिद बबु जी कुछ नहीं नन्यवाद के लेक्शन से पहले हमरे इमेज को खरब करनी किया सब चाले बाके कुछ नहीं है लेकिन क्या है कि जो सच होत आता है वो एक नाएक दिन सामने आई जाता है और आई गया ना आप सामने लेकिन अमिद बागों आपने और मास्टर जी ने हमारे स्कूल के लिए जो भी कुछ किया है जी अब दोनों के हम आभार मांते हैं सर तुमारा मूह क्यों ऐसा बना हुआ है तका करें ऐसा हाल में नाचे का का हुआ तो रहाल को हमरे मना करने के बाद भी जिस तरह से तुमने कान के उससे तो हमरा मूँ बनना चाहिए था तो जूते से मार लेते फिर मारे ना मीडिया वालों के सामने एक ठपड़ अरे जीभर के जूते से मार लेते और एजजद का बाढ़ा कार देते हामारा आप बेटा इजजद ऊसी का होता है जिसके पास पाउर होता है सबझ गए? एक बार विधायक बन गये तो बाद में तुम्हारा पावर का होगा ये सोच ले जरा अच्छे से तब तक के लिए इसे हाथ के हाथ रखके बैठे का अब इसे तयारे शुरू करने होगी काई के तयारी भाया? भरोस आये ना तो अब शान्द बैठ जाओ देखिए मैंने आपको कितनी बार बोला मुझे फोन मत कीजिए प्लीज ओ यारा राज दिल के मेरे होने लगे निगाहों से बया मेरी राहों में करके सुबा मेरे ख्वावों में भरके दुआ मुझे को यूँ खुद से करके जुदा तू गई बहते पानी सा ये लम्हा है लेकिन ये पल यही पे ठहरा है तूटा उमीदों का हासुमा छूटा जो तुझ से राबता जर्द है सारी फिजा साथिया अब तो खयालों का काफिला ले जाए मुझे को तू जहां छूटेगा जाने कब सिलसिला याद खा सब हसरते हैं जैसे धुआ तन्हा हुआ है मेरा जिया अन्जान में जो मुझे से खता हो गई बहते पानी सा ये लम्हा है लेकिन ये पल यही बिठहरा है बहते पानी सा ये लम्हा है लेकिन ये पल यही बिठहरा है तुम का और दें सर पता नहीं क्यूं आज तो अजीब सा लग रहा है अजीब सा लग रहा है? हाँ सर, कुछ खाने में गड़बर लग रही है खाने में गड़बर लग रही है? का गड़बर लग रही है? आपने तो खाना टेस्ट किया है ना? ठीक है? तुम लोग खाना खाओ और दूसरे बच्चों को भी खाना खाने दो काम हमने कर दिखाया है सर, सर वह बच्चा लोग को क्या हुआ बच्चों को? कुछ हो रहा है सर अरे, ये कहा हो रहा है? हम कुछ एरेज को फोन करने चाहिए वह ही कुछ करें है लेकिन शायद आप लोगों को ये पता नहीं है कि मुखिया ये जो पद है ये बहुत ही स्कोल से पुनीता को फोन आ रहा है बार बार हम का कर रहे, देख रहे हो न अरे, स्कोल में कुछ प्रॉबलम हो गया है चालो है का प्रॉबलम है? अब चिंता मत करो, हम अभी आते हैं गड़े निकल जा, चलो आप लोगों से माफी मंगते हैं अभी अभी बहुत ही बुरा समाचार आया है हमारे स्कूल के जो बच्चे हैं वो मिड़े मिल खाते ही बिमार पड़ गए रैली छोड़कर हम जाना नहीं चाहते हैं लेकिन रैली से ज्यादा इंपोर्टन अगर हमें कुछ है, तो हमारे स्कूल के बच्चों की जान है आप लोगों से बिंती है कि जिन-जिन लोगों के पास गाड़ी आयों हमारे साथ चले तक ही और बच्चों को अस्पदाल ले जाने में आपकी मदद हो जाएगी बिंती करो झाल झाल जाल जाल कर दो डें आ कर दो और कर दो खर बुड़ Shaggy कि इस्पेक्टर साब देखिए कि आओ मेरे साफ देखिए हम सही कह रहे हैं कि हम कौनों गरबड़ी नहीं कि हैं खाना बनाने में आप पूछ लेजी अमिद्जी से अमिद्जी भी तो खाना खाये हैं हाँ मैंने खुदी टेस्ट किया था खाने में कोई दिक्कत नहीं थी और अगर कुछ गडबड़ी होता है तो इन पर अशर नहीं होता क्या आप बताइए ना बताइए चैसे अशर होगा अगर इन्होंने सब कुछ किया है तो क्या कह रहे हैं जूट और सच का फैसला तो अदालत में होगा फिलाल तो इस केस के प्राइम सस्पेक्ट अब हो बोला अगर यह सही होगा तो आजाएगा बापस चलो हालो हालो हापिंकी क्या हाल है कुछ भी ठीक नहीं जी दि आप? आप यहां क्यों आई है? क्योंकि मैं जानती हूँ कि ये सब जो कुछ भी हो रहा है वो सब मेरी गलती का नतीजा है लेकिन मैं आपसे वादा करती हूँ मैं सब ठीक कर दूँगी अब कुछ ठीक नहीं हो पाएगा पता नहीं क्यों सारे सबूत मेरे खिलाफ निकले है मैं खुद ही सोचकर हैरान हूँ इसका मतलब आपको मुझ पर भरोसा नहीं है बात भरोसी की नहीं है रश्मी जी अदालत, सबूत और गवा मानती है जो सब मेरे खिलाफ है आप मीडिया में कितना भी शोर शराबा मचा लीजिए लेकिन जो ये मेरे माथे पे कलंग लगा है इसको धोपाना अब संभव नहीं है आपको किसने बताया कि मैं या मीडिया रिपोर्टिंग करने आई हूँ आइम एडवोकेट रश्मी हजारिका डिफेंस लॉयर प्रम यॉर साइड दीजिए पेपर पर साइन कर दीजिए आप लॉयर भी है? हाँ, ललबी के पढ़ाई के बाद दो साल तक एक सीनियर एडवोकेट के अंडर काम भी किया था यॉर अपने पचीस साल के उकालत के पेशे में मैंने ऐसा ओपिन और शट केस नहीं देखा जज साब, केस बहुत सिंपल है कटगरे में खड़े ये मलजिम ये पागल है ये साइकिक है, योर आउनर जरा जरा सी बात पर ये तुनक जाता है अपना आपा खो देता है और इसी साइकिकनेस की होजाज से इसने बच्चों के खाने में जहर मिलाया जिससे अठासी बच्चे बीमार पड़ गए उन्हें अस्पिताल में भरती करवाना पड़ा छे बच्चों की जान जाते जाते बच गई मगर दो मासुमों की जान चली गई योर आउनर योर आउनर ये रहा हस्पिटल का रिपोर्ट जिसमें साफ साफ लिखा है योर आउनर ये देखिए ये है वो जहर की शीशी जिसका जहर बच्चों के खाने में मिलाया गया था तलाशी के दवरान पुलिस को मुल्जम के बैक से मिला योर आउनर इस सीशी में पाए गया ये केमीकल का ये रिपोर्ट है योर आउनर इसमें साफ साफ लिखा है कि सीशी के जहर को बच्चों के खाने में मिलाया गया था जिसे बच्चों ने खाया था अरे कैसी वकील रखे हैं आप लोग ये तो कुछ बोल ही नहीं रही है डोंट वरी ये अभी तो कुछ नहीं बोल रही लेकिन जब बोलना स्टार्ट करेगे न तो देखना सब का बोलती बंद हो जाए लेकिन कब जश्साब फैसला सुना देंगे तब ओडर ओडर सालेंस प्लीज योर ओणर ये सच है कि उस शीशी में जो जहर है वो वही जहर है जो बच्चों के मिड़े मील में मिलाया गया था लेकिन हमें ये भी नहीं भूलना चाहिए कि उस शीशी में किसी के भी फिंगर प्रिंस का निशान नहीं मिला काफी चाला की से फिंगर प्रिंस मिटाए गए और मेरे क्लाइन को फसाने की साजश की गई और वो जहर की शीशी इनके बैग में डाल दी गई बैग में डाल दिया गया ऐसा कौन कर सकता है? मैं किसी का नाम तब तक नहीं लेना चाहूंगी जब तक कि उनके खिलाफ मेरे पास कोई पुखता सबूत ना हो फिलाहाल तो आपके क्लाइंट के खिलाफ सारे सबूत है वकील साहिबा? कौन से सबूत? वो जहर की शीशी जी हाँ, जहर की शीशी, वो एक एहम सबूत है तुरपाठी जी, आप इतने जाने माने वकील है लेकिन आप इतने इमेच्यॉर कैसे हो सकते हैं? सोचने वाली बात है यॉर आउनर अगर मेरे क्लाइंट ने जहर मिलाने का काम किया होता तो फिंगर प्रिंट मिटाने के बाद वो उस शीशी को कहीं भी फेक सकते थे वो अपने बैग में वो शीशी क्यों रखते? मतलब साफ है यॉर आउनर इनको फसाने की गहरी साजिश की जा रही है अगर आपकी अनुमती हो तो मैं कुछ बोलू? हम यॉर आउनर मुल्जिम साइकिक है आई अबजेक्ट यॉर आउनर ये बार बार मेरे क्लाइन को साइकिक बोल रहे है क्योंकि ये साइकिक है यॉर आउनर और मैं अदालत में साबित कर सकता हूँ तो साबित कीजिए ना अदालत का वक्त हमोखा क्यों बरबात कर रहे हैं? येस यूर अउनर मैं अदालत में कुछ गवाह पेश करने की इजाज़त चाहता हूं इजाज़त है मेरे पहले गवाह है हेड मास्टर दिनानाथ हेड मास्टर दिनानाथ जी आप एक बाद बताईए क्या आपको कभी ऐसा नहीं लगा कि मुल्जिम अमित पागल किस्म का आदमी है? देखिए, शुरू शुरू में लगा, लेकिन… लेकिन लेकिन कुछ नहीं, लगा था लगा था, योर अउनर हेड मास्टर दिनानाथ को लगा था कि मुल्जिम अमित पागल किस्म का आदमी है पॉइंट वी नोटेट I object, Your Honor. Prosecutor Mr. Tripathi, गवाह को अपनी बात पूरी करने से रोक रहे हैं। Objects unsustained, गवाह को अपनी बात पूरी करने का मौका दिया जाता है। Yes, Your Honor. Thanks, My Lord. You may proceed. हाँ, तो Headmaster साहब बताईए। देखिए, जब ये स्कूल में आये, उस वक्त स्कूल की हालत बहुत खराब थी। सिर्फ 20-25 बच्चे स्कूल आये करते थे, उसमें से भी कुछ बच्चे तो मिड़े मील खाकर भाग जाये करते थे। जब ही आये, तो इन्होंने कहा कि स्कूल की हालत पर कुछ काम किया जाये, उसको सुधारा जाये, तब मैंने समझा कि ये किस तरह का पागलपन है, लेकिन वाकई जो इन्होंने कमाल दिखाया, उससे आज स्कूल में तकरीबन धेर सो बच्चे हैं जो पढ़ने के लिए आय इन तस्वीरों को देखकर तो ऐसा लगता है कि स्कूल की हालत पूरी तरह बदल चुकी है, जी हाँ योर ओनर, और ये कमाल कर दिखाया है मेरे क्लाइंट ने, जिन्हें हाथ साइकिक, मर्डरर और नजाने क्या क्या कहा जा रहा है, योर ओनर, ये जो कुछ बदलाव हुआ है, उस बदलाव में मुल्जिम से ज्यादा स्कूल के बच्चों का योगदान है, क्यों मैं सही कह रहा हूँ न, जी, योगदान नहीं, शोशन कहिए, शोशन स्रब्द प्रियुक्त है, एक्स्प्लाटेशन, योर ओनर, बच्चे जब सुबह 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 स्कूल आते, उ तो उन्हें घर जाने से रोक कर, उन मासूमों से मजदूरों की तरह काम करवाना, ये शोशन नहीं तो और क्या है, योर ओनर? I object, my lord, किसी भी बच्चे के साथ कोई भी जबरदस्ती नहीं हुई थी, मैं खुद एज रिपोर्टर वहां मौजूद थी Your Honor, वकील साहिवा स्वैम, मुल्जिम अमित के साथ, उन बच्चों का शोशन करने में सहयोग दे रही थी, और मैं ये अदालत में सावित कर सकता हूँ, Your Honor हाँ तो Head Master दीनानाद जी, क्या ये सच है कि इस्कूल की साफ सफाई, इस्कूल के बच्चे ही करते थे? जी हाँ, बच्चे गरते थे, बच्चों के साथ हम लोग भी करते थे, और खास तोर पर अमित कौन क्या करता था ये सवाल नहीं है, सवाल सीधा है कि क्या बच्चे साफ सफाई करते थे? जी हाँ, करते थे इनके स्कूल और इनके जैसे लगभग सारे प्राइमरी स्कूलों में साफ सफाई के लिए किसे भी स्वीपर और प्यून की न्यूकती नहीं है इसके बाद बस तीन ही आप्शन्स बच्चते हैं पहला, या तो स्कूल को ऐसे ही गंदा छोड़ दिया जाए दूसरा, टीचर खुद आकर पहले पूरी स्कूल की साफ सफाई करे और उसके बाद परहाना शुरू करे या तीसरा बच्चे मिलकर स्कूल की साफ सफाई करे इनके स्कूल में बच्चे ही नहीं, तीचर भी मिलकर सुबर साफ सफाई करते हैं तो ऐसे में इनका स्कूल तो आइडियल स्कूल में काउंट होता है जजज साहब आइडियल स्कूल? ओहो तो आइडियल स्कूल में बच्चों से साफ सफाई करवाया जाता है वाँ, अगर आईडियल स्कूल में ये होता है तो Your Honor मैं तो अपने बच्चों को ऐसे इसकूल में कभी न डालू आप डालेंगे जज साथ इस केस का इससे कुछ लेना देना नहीं है लेना देना है Your Honor, लेना देना है यब हम और आप अपने बच्चों को ऐसे स्कूल में नहीं डाल सकते तो फिर ये आइडियल स्कूल कैसे हुआ मैं बताती हूँ Your Honor, हम सबके घरों में बच्चे हैं और बच्चे घर में छोटे मोटे कामों में हमारा हाथ भी बटाते हैं ये एक संसकार है जो बच्चों को बच्चपन में दिये जाते हैं लेकिन अगर यही संसकार एक स्कूल में दिखते हैं तो मिस्टर त्रपाठी जैसे लोग उसको सोशन का नाम देते हैं Your Honor, बच्चों से मजदूरों वाला काम करवाना संसकार है? हाँ है, अगर बच्चों के साथ खुद मिलकर काम किया जाए तो इससे बच्चों को नैतिक शिक्षा मिलती है कि कोई भी काम छोटा या बड़ा नहीं होता Your Honor, Child Liver Act 1986 14 साल से कम उम्र के बच्चों से आप किसी तरह का काम नहीं करवा सकते और इन्होंने काम करवाया हाँ तो Head Master दीनानाज जी आपने बताया कि ये जो शक्स कटगरे में खड़ा है ये पहले आपको पागल लगा फिर आपको पागल नहीं लगा लेकिन जहां तक मुझे पता है कुछ दिनों से आपको भी इनके behavior में changes नदर आ रहे थे और आपने शायद warn भी किया था जी नहीं, warn नहीं किया, मैंने नहीं समझाया था क्यों? क्योंकि कुछ दिनों से चड़चड़े हो रहे थे चिड़चड़े हो रहे थे बच्चों से मारपीट कर रहे थे जी नहीं चंदन और गुल्लू नाम के बच्चे बुलिस को बयान दे चुके हैं कि इनके मारपीट के कारण उन बच्चों को चोट आई जिन बच्चों के आपने नाम लिये तो नहायती शरारती बच्चे है शरारती बच्चे जी बच्चों के शरारत के कारण आप आजादी मिल जाती है कि आप बच्चों के साथ मार पिट करें एकाथ थपड जजवात में आके मार दिया तो क्या करें एकाथ थपड जी बिननाज जी आपकी उम्र क्या है अठावन सा चायद बढ़ती उम्र के कारण आपकी आदाश कमजोर हो गई है खर मैं आपको याद दिलाता हूँ चंदन के सिर से खून भी निकला था इनके मार पीट करने की वज़ा से जी नहीं वो एक हाथसा था क्योंकि उन्होंने उस बच्चे को मारने के लिए उन्होंने हाथ उठाया बच्चे ने अपने आपको बचाने के लिए सर पीछे किया तो इत्तफाकन खिटकी खुली हुई थी उसका पला बाहर की तरफ था उसे सर टकराया और चोट लग गई बस इतनी सी बात है खुन निकला था? खुन निकला था या नहीं? जी हाँ निकला था मैंने बताया आपको अब आप जा सकते हैं योर अउनर अब हमारे दूसरे कवाह है इस्कूल की रसोया मिसरी पड़ाम सर हाँ तो मिसरी जी आप पिछे चार सालों से इस्कूल में मिड़े मिल का खाना बना रहे हैं हाँ जी हाँ अब से पहले ऐसा कभी हुआ की आपके हाथ का खाना बनाया खा के बच्चे बिमार पड़े हो जी नहीं, कभी नहीं फिर उस दिन ऐसा हाथसा कैसे हो गया? वो तो हमनों को खुदे नहीं पता चल पा रहा है की इस सब कैसे हो गया? खाना दो बहुत बढ़िया बनाया थे अमिद जी आये थे रसोई में टेस्ट करने के लिए खाना ओ, इन्होंने खाना खुद टेस्ट किया था? जी मुल्जिम अमिद ने मिसरी के द्वारा बनाये गए खाने को खुद टेस्ट किया था मतलब साफ है और आउनर खाना जो बना था उसमें कोई गरबर नहीं था एक भाद बताईए आप खाना लेकर रसोई से बाहर अमिद जी के पास गये थे? या अमिद जी आये थे? वो तो अमिद जी ही आये थे अंदर अमिद जी आये थे? उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद फिर हम और गोपाल दरी बिचाने के लिए बाहर चले गए थे और अमिद? वो रसोई में थे अकेले? जी हाँ तो साफ है यूर आउनर मुल्जिम नहीं मौके का फाइदा उठाकर खाने में जहर मिलाया जी ये जूट है मैंने कुछ नहीं मिलाया था तो फिर जहर की वो शीशी आपके बैग में कैसे आ गई? मुझे फसानी की कोशिश की जा रही है अच्छा? कौन फसा सकता है भला आपको? मुखिया जी और उनके चोटे भाई मुखिया जी और उनके चोटे भाई ज़साब जहां तक मुझे मालूम है कि मुखिया जी उस दिन उस समय इसकूल तो छोड़िये गाउं से भी दूर किसी चुनावी सभा में उपस्थित थे जब वो आदमी वहां उपस्थित ही नहीं है तो फिर खाने में जहर कैसे मिला सकता है? जी मुझे मालूम नहीं मुझे मालूम नहीं जज सहाब इन्हें कुछ मालूम ही नहीं है जज सहाब अब तक अदालत में ये साफ हो चुका है जो खाना बनाया गया था उसमें जहर मिला हुआ नहीं था सिर्फ यही एक शक्स थे जो कीचन में अकेले मौजूद थे इनके पास पूरा मौका था खाने में जहर मिलाने का दूसरी बात योर अनर बच्चे जब खाना खा रहे थे ये आफिस में थे जहां इनका बैग था इनको पूरा मौका था कि ये बैग में जहर की शिशी रखे ये और अनर अब बात आती है मोटिव की तो मैं आदालत के सामने वो भी साफ कर देता हूँ मिसरी जी आपको ऐसा नहीं लगता कि कुछ दिनों से ये चिड़चड़े हो गए थे इनका बैओहार बच्चों के परती बदल गया था बच्चे थे जो किसे के साथ मिलके इनको परिशान कर रहे थे कुछ बच्चे थे जो मिलके परिशान कर रहे थे मैं समझा नहीं कुछ इन्होंने कभी खुलके तो नहीं बताये लेकिन बात उस दिन की है कि एक दिन, एक दिन क्या हुआ नहीं मिसरी, तुम कुछ नहीं बताओगे, तुमने मुझसे वादा किया था हमको बोलने दीजिए, वादा आपसे बढ़कर नहीं है आज अगर नहीं बोलेंगे न, तो यह लोग आपको पागल साबित कर देंगे हिया पे हाँ तो बताइए, क्या कहना चालते हैं आज से कि तीन दिन पहले, अमिद जी आहे थे हमरे पास में, बोले थे हमसे कि माचिस दो तो हमको लगा कि तू सिगरेट वेगर पीते नहीं हैं, तो कहाए के लिए माचिस मांग रहे हैं, तो हम माचिस तो दे दिये, लेकिन हम इनका पिछा किये, कि आखिर कहां जा रहे है हाँ सर, हमें दो मिनिट में आया का, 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 का है सर, यह असली फोटो नहीं है, जाली फोटो है दिखाओ, यह, दिखाओ हमरे हाथ में दो ना, यह फोटो दिखा करके मुझे कोई फसाने की कोशिश कर रहा है आपकी इस फोटो वाली बात को, आपके अलावा और कोई जानता है जो यह साबित कर सके कि आप जो कह रहे हैं, वो सच कह रहे हैं वो, नकली फोटो के बारे में एक मिनट, नकली और असली की बात बाद में करेंगे पहले ये बताए कि आपके अलावा कोई और जानता था इसके बारे में जानता था या नहीं जी जी हमरे ख्याल से तुरे लेकिन उस लिफाफे के बारे में सब को पता था आप चाहे तो सबसे पूछ भी सकता है तो इसलिए आप राजु को उस दिन जो है घर वापिस भेज़ दिया अच्छा जी सच सच बताओ ये लिफाफा तुमें किस ने दिया हम सच कहरें सर हमें इसके बारे में कुछ ने मालूम तुम सच सच बता दो स्कूल से रेजिस्टर तुम ही लाते हो ना हाँ सर लेकिन लेकिन विकन कुछ नहीं येदी तुमने सच बता दिया तो तुमhें माफ कर दूगा हम सच कहरें सर हमें तो ये भी ने पता था कि रेजिस्टर के अदर लिफाफा रखऊओा था जो भी हो सच सच बता दो मैं तुम्हें माफ कर दूगा सरम पर भरुसा कीजिए जाओ यहां से लेकिन वही साही लिफाफा मिला फिर स्कूल में तो सब को यह पता चल गया कि इसमें राजु शामिल नहीं है लेकिन इसके पीछे किसका हाथ है घिनोना साजिस है इसके बारे में कोनों पता नहीं चल पाया हाँ इसलिए वो बच्चों को बुला के धमकाये थे जी ठीक है आप जा सकते तैंक यू जी कहाँ जाए इस तरफ यूर अनर अब हमारे अगली गवा है पुनिता जी जो इसकूल में पढ़ाती है टीचर है पुनिता जी आपको क्या लगता है कि खाने में जहर किसने मिलाया हुआ जी यकीन के साथ तो नहीं कह सकते है लेकिन साख तो इन्हें पड़ जाता है क्योंकि उस दिन कमरे में इनके बाद कोई अकेले गया ही नहीं था खानी में जहर मिलानी की वज़ा क्या हो सकती है सायदू लिफाफा जिसके अंदर का था हूँ तो हमको पता नहीं है लेकिन उसको लेकर यह बहुत गुस्से में थे घटना के एक दिन पहले तो इन्हों ने स्कूल के सारी बच्चों को इकटा करके धमकी दे डाली कि जो भी ऐसा काम कर रहा है वो सामने आ का सासर बता दे नहीं तो उसको छोड़ेंगे नहीं लेकिन कोई बच्चा सामने नहीं आया जी योर अनर मतलब साफ है कि कोई लिफाफे के जरिये मुल्जिम को ब्लैक मेल लिया परिशान कर रहा था और मुल्जिम अमित को लग रहा था कि ये काम बच्चे में से कोई कर रहा है और मुल्जिम ने बच्चों को सबक सिखाने के लिए बच्चों के खाने में ही जहर मिला दिया इतना घिनोना काम योर अनर मुल्जिम के इस घिनोने काम के लिए इस जर्म के लिए मैं आदालत से मांग करता हूँ कि मुल्जिम को फासी की सदा दी जाए Your Honor, अभी तो जर्म साबित भी नहीं हुआ और मेरे काबिल दोस्त सदा पर आ गए लगता है बड़ी जल्दी में है आप Your Honor, मैं गवाः पुनिता जी से कुछ पूछना चाहती हूँ यो मैं प्रोसेड़ हाँ तो पुनिता जी, आपको ऐसा क्यों लगता है कि एक साइकिक या पागल किसम का आदमी इतनी सफाई से खाने में जहर मिला देता है कि किसी को कुछ पता ही नहीं चलता अरे यह कोन पागल उगल नहीं है यह तो बहुते चलाग है इनको गुसा भी नहीं आता है लेकिन जब आता है तो बहुते खतरनाक आता है अच्छा, तो इनके खतरनाक वाले गुसे की कोई एक्जाम्पल होंगे आपके पास क्या आप उधर क्यों देख रही हैं आपने भी बोला ना कि इनको बहुत खतरनाक वाला गुस्सा आता है तो एक दो एक्जाम्पल दीजे कुछ तो याद होगा हाँ हाँ तो बताईए अरे वो वो अपने स्कूल का बच्चा है ना चंदन उसको तो इन्होंने इतना मान मारा था कि उसके तो सर से खुन भैगया था आपको कोई एक दो और घटना याद होगी हाँ ये तो अक्सर बच्चों को स्कूल से घरी वापस भेज देते थे अरे इनका बस चलता तो वो गुल्लू का नाम ही कटवा देते स्कूल से पता नहीं इनको उससे क्या खुंदक था वो तो बिचारा इनके क्लास्रूम से ज़्यादा बाहरे खड़ा रहता था तनी को कुछ किया नहीं ले जाके बाहर खड़ा कर देते थे ठीक है अब जा सकती है यॉर आउनर पुनीता जी के बातों से ये साफ होता है कि अगर मेरे क्लाइन को किसी बच्चे पर गुस्सा भी आता था तो फिर वो उनसे मारपीट करने की जगा उनको क्लास्रूम से बाहर निकाल देते थे या फिर उस दिन के लिए स्कूल से ही बाहर निकाल देते थे यानि जो खतरनाक वाले गुस्से की वो बात कर रही थी वो बात सच नहीं है और हाँ यॉर आउनर अभी तो इस केस से जुड़े एक दूसरे अंगल को टच भी नहीं किया दूसरा अंगल मतलब? मतलब ये कि मुल्जिम को इस केस में फसा कर किसे सबसे ज़्यादा फाइदा हो रहा था? यॉर आउनर ऐसी कोई बात नहीं है अभी तक तो सारे सबूत और गवा मुल्जिम के खिलाफ ही है लेकिन कोई भी सबूत या गवा पुखते तोर पर ये साबित नहीं करता कि मेरे क्लाइन्ट नहीं ये गिनावना काम किया है लेकिन ये जरूर साफ है कि इनके पीट पीछे कोई साजिश रच रहा है कौन रच सकता है यॉर आउनर? मुख्या गजराज प्रताप सिंग आई अबजक्त यॉर आउनर? अबजक्स अन ओवर रूल थैंक्यू यॉर आउनर मैं इस साजिश का परदा फार्श करने के लिए मुख्या गजराज प्रताप सिंग को कड़ घरे में बुलाने की इजाज़त चाहती हूँ इजाज़त है प्रणाप हाँ तो मुख्या जी आजकल आप हर चुनावी सभा के मंच पर हाँ तो गलत है मतलब ये सच बोल रहे हैं न हम जो है वो सच आई बता ही हमने हाँ लेकिन क्यूं क्यूंकि इस से आपको चुनावी फाइदा होगा है ना अभी आप कहना है क्या चाहती है मतलब बच्चों के खाने में जहर हमने मिला दिया और हम ही बच्चा ने आ गया है जी हाँ यसे कैसे लेकिन बस अंतर यही है कि आपने वो जहर खुद नहीं बलकि किसी दूसरों के हाथों मिलवाया अपने क्लाइंट को बेगुना साबित करने के लिए मन गढ़ंत कहानिया बना कर एक शरीफ आदमी को बदनाम करने की कोशिश कर रही है यॉर ओनर आप प्लीस थोड़ी देर के लिए इने शान बैठने का आदेश दीजिए क्योंकि अब मैं इस केस से जुड़े सबसे इंपोर्टेंट फैक्टर पर बात करने जा रही थी कोट का समय खतम हुआ यॉर ओनर हमारी काबिल दोस्त के इंपोर्टेंट फैक्टर्स पर कल सुनु आई होगा क्यों? लेकिन यॉर ओनर मेरा क्लाइंट बेगुना है और ये बात मैं साबित भी कर दूँगी लेकिन अब तक इनके साइकिक होने के बात पर इन्हें जमानत नहीं मिल पा रहा था लेकिन अब तक के पेश्वे सारे गवाहों ने माना है कि ये साइकिक नहीं है गवाहों के बयान से ये साफ हो गया है कि मुल्जिम साइकिक नहीं है उसे कोई परिशान और उपसाने की कोशिश कर रहा है लिहाजा इस केस में किसी साजिस के संभावना होने से भी इनकार नहीं किया जा सकता है इसलिए ये आदालत मुल्जिम की जमानत की अर्जी मन्जूर करती है साथ ही आदालत कल तक के लिए मुल्तवी की जाती है थैंक्यू माई लॉड अरे तभल के उतरियेगा ठीक है ताला लगा हुए धर तु यह हां ताला लगा हुआ है दुम कोई है का हुँए कोई नहीं ये पहीं वह हैं ये कभां समय आदा का गर्टनाव से अंतरा बंध नहीं आहींczenie पल्रे वरह कर Tuesdays वान BILL祝ा जया होगा है चलो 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 कर ब्सकतց आप इधर बैट करके दारू पी रहे हैं और उधर राजु का बुखार उतरने का नाम ही नहीं ले रहा है अरे ठीक हो जाएगा मुखिया जीने दवाई भेजवाई है ना तू बस उसको टाइम से देती रहा हमको तो लगता है कि इस सब आपके ही पाप का फल है सची सची बताइएगा आप ही बच्चा लोग को जहर दिये थे ना अरे दिमाग खराब हो गया तेरा हम भला ऐसा काहे करेंगे अरे हमको मत समझाएए हमको सब कुछ पता है उम्मुखिया के लिए ना आप कुछो कर सकते हैं हाँ तो किया हमने अब तू अपना मुझ बंद रख इसी में हम तीनों की भलाई है अब बे तो मुर्गी कहने खाते वे कौन हो सकता है अभी चल देखते हैं अभी मरगे पर पूरा गाओं आया है आप क्या करें तरवाजा खलो का है तुमारे बाप का घर है का अरे गजब बत यार हो यार देखो हमको अच्छी तरह से मालूम है कि ना तुनिया उसका पूरा परिवार यहीं चुपा है हम सब उसको लेने आया है दरवाजा खोलो चलो जाओ यहां से यहां कोई नहीं है अरे कोई नहीं है तो दरवाजा खोलो ना डर क्यों रहे हो हम देख के तसल्ली कर लेंगे हमें लग रहा है कि उनको सम मालूम चलके है और अगर अब हम इधर दर्वाज़ा नहीं खोले तो सालिप पुलिस को बुलाएंगे लेकिन अंदर बुला लिया तो यह ना अरे हम काई छुपेंगे आउ सब देख के तसली कर लो चलिए सर चलिए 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 और अब ना तुम सब अपना मुझ भंद रखो नहीं तो तुम सब की जान का हथ त्यारा मैं हो जाओंगा सर वह दिखिए न थूनी कहां अब बस बस गोली चल गई है बेटा दिसी कटे से एक बार में एक ही गोली खबरदार हिरा तुम्हारे मारे भोले खोले खोड़े सर तोमारा पोला खोड़े खोले नीचे पाख्या का चप्चो जल्दी निकलो जल्दी चलो जलो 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 एक चुप रहे हैं न तो नहीं कहा है रहे उप का तो उप मास्टर साब अपने साथ ले गया है च्छे जब वो बुढवा लेके जा रहा था तो क्या ज़ाल बजा रहा था रहे हाई अलो रश्मी जी जी आप लो कहां पहुंचे हम पंदरा से बीस मिनिट में पहुंच जाएंगे आप टेंजन मत लीजिए ड्रेवर साब ज़र जली चली वक्स से पहले कोट पहुचना है योर ओनर आज मैं अदालत में एक ऐसा गवा पेश करने जा रही हूँ जिनके आने के बाद पूरा केस ही क्लियर हो जाएगा तो बुलाईए न ऐसा गवा बुलाईए जो पूरा केस क्लियर कर दे क्यों अदालत का समय पर बात कर रही है आप योर ओनर वो लोग आते ही होंगे क्यों, आपने अदालत के समय नहीं बताया था उन्हें? Your Honor, कोई नहीं आने वाला क्यूंकि ऐसा कोई गवा है है, ही नहीं गवा है, और वो है मुखिया गजराज सिंग का वफादार नौकर नतूनि एक बात बताईए मुख्या गजराज सिंग का वफादार आपका वफादार कबसे हो गया क्यूंकि उसको अपनी गल्ती का पच्छतावा है ओ आप तो पहले ये पता करिए कि आपका गवाह अदालत में आया है या नहीं कि आपका वहाँ कि आ कि पाद गाड़ी भगाओ गारी भगाओ वगाओ फड़ाफट वहाँ आख करहिए अब कार को का अथ नुएendenगे के अधर नंच सोटेजिव जर्फेंगे कि शुच्छतेंेट तके सिंगे कि आपका ये अधा निकार मद्टेंगे जर्फेंके एक जल्दी चल्दी जल्दी अजल्दी उतरो जल्दी अज़ो ज़्टी पिगड़ गड़े लो अरे अरे सम्हाल के निक्रो इक्रो बाहर आप लोग चलिए और उनको संपालता हूँ योरॉनर उनका फोन नहीं लग रहा और मुझे लगता है कि उनके जान को खत्रा है योरॉनर लगता है कि मैडम पूरी तैयारी करके आई है पहले तो इन्होंने अपने क्लाइंट जो की केस का मेन और क्यूज है उसका जमानत करवाया फिर वही अक्यूज एक कवाह लेकर आने वाला था अदालत में ना एक्यूज आया ना कवाह मुझे तो योरॉनर ऐसा लगता है कि मौके का फाइदा उठा कर इनका क्लाइंट मुल्जिम आमित फरार होने की कहीं कोशिश तो नहीं कर रहा है पडाम करते हैं मास्टर जी अभी तक तो बकरी की तरह भाग रहे थे अभी सांड की तरह टक्कर मानने के लिए सामने आ गए क्या खाया है महाराज है तो आईए इसका है साम मुख कुछों कि इसकी अमा भी नहीं पेचान पकासा सुर को काट के सासोर को दफन कर दे काट के सासोर को दफन कर दे काट कर तो गिर गए अब का करें यूर अनर मैं आपसे दर्खास करूँगा कि बिना वक्त बर्वाद किये हुए आप मुल्जिम अमित को दोशी करार करते हुए भगवडा घोशित कीजिए बस ये अदालत डिफेंस लॉयर को ये हिदायत देती है कि एक घंटे के अंदर आप गवा को और मुल्जिम को अदालत में पेश करें नहीं तो मुल्जिम को भगाने के साजिश में डिफेंस लॉयर के उपर भी केस चलाया जाएगा ये अदालत एक घंटे के लिए मुल्तवी की जाती है हमको लगता है वो लोग जरू किसी मुसिबत फसे है हम लोग चल के देखना चाहिए का वलता हैं आप हम लोग भी चलना चाहिए चल को पर चल नहीं नहीं आप यहीं रुख जाना हम इनके साथ चले जाते हैं ठीक है ठीक है चल पैसे हैं आप जो भी कुछ हो आए नहीं यहां पर उसकी बज़े आप हो और इसकी सजा आपको मिलेगी अना क्या बोले जर साब गंटा आईए हुआए ल algorithms अने जाग भूदे के बोले गल Pal ने बच क्या सस्क्री कर्क्र साना है छोड़े छोड़े हमसे घंदारी किया हमसे घंदारी किया तुम अ हच हच ए analysis रे मास्टर, कितना भागी गा रे बुळावथी में? बौन्द! वॉब्ट! बास्टोको भून्झें! बास्ट! हाग बक्त! बास्ट! बास्ट! क्या वहीडिया हर था erm Tem! हो हर पिद दो! किस्वान हो ड्रह को फ normalizedese किस्वान हो चे रख॒ण हर कान किस वॉ्स्या संद्पड्र द्रहे शलिए ируड्ड Pprochen आपने एक घंटे का टाइम दिया था डेड़ घंटे होने को है गवाह तो दूर मुल्जिम खुद फरार है योर अनर मेरे ख्याल से अदालत को और प्रतिक्षा नहीं करना चाहिए तुरंट अदालत को मुल्जिम को सजा सुनाना चाहिए डिफेंस को समय देने के बवजूद भी वो गवाह को अदालत में पेश नहीं कर पाई और तो और मुल्जिम को बेल करा करके उसको फरार करने में उसकी मदद की है लिहाजा यह अदालत एक अबीड भी यह रहा गवाह जैस सहाब मुखियाजी के कहने पर हमने ही बच्चों के खाने में जहर मिलाया था लेकिन हम जूट नहीं बोलेंग गया रोक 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 रोख हमारे गार अब रख आप कैस लगार रे रहे ? रहे ? चल्ळी हो, म्मोख्या कट चल्ते.. चल्ळी, चल्थी पकड़ पकड़ुओ टारु सेसरेप्ध आड़ु हमरी उस गलती से दो मासूम बच्चे मारे गए, हम तभी से काफी घुटन महसूस कर रहे थे ज़स साहब, लेकिन मुख्या जी ने हमें हमरी जोरू और बच्चे के साथ कैद करके रख दिया था, माई बाब, आप ही बताईए हम का कर सकते थे, आप कुछ क्रॉस क्वेशन करना चाहेंगे, क्रॉस क्वेशन, प्लीज, आप, हाँ तो नथुनी जी, ऐसा कैसे हो सकता है कि आपने बच्चों के खाने में जहर मिला दिया, लेकिन आपको किसी ने देखा भी नहीं, जैस सहाब, इस्कूल का रसोई घर का खिरकी दिन में खुला ही रहता है, हमने एक लकडी में उजहर का सिसी बांद कर, खिरकी में सही डाल में जहर मिला दिया था, क्या दाल खुली रखी थी, जी नहीं, पहले हमने उस लकडी के सहारे, दाल पे रखे ढखन को हटाया, और फिर उसमें जहर मिला दिये, और वो जहर की शीशी, वो अमित सर के बैग तक कैसे पहुँची, वो जब सब हॉस्पिटल गए थे, तो यी पुनिता मैडम चुपके से स्कूल का चाभी लाके हमको दे दी थी, और हम स्कूल जाकर, उस इसी को अच्छे से पोच कर, अमीत बाबु का बैग में रख दिये और उस लिफाफे या फोटो उसके बारे में कुछ बताना चाहते हो, जिसके जरीए अमित को साइके क्या पागल करार करनी की कोशिश की जा रही थी अरे उधर का जा रहे है मुखिया जी, आपको तो सही जगए पुलिस वाले लेके जाएंगे पुनिता जी को साइकिक साबित करने के लिए उनकी और रश्मी जी की फोटो बजार से एडिट कर आई थी और उन फोटो ग्रैप्स को स्कूल तक पहुचाने के लिए पुनिता जी ने हमारी मदद की थी ताकि किसी पर शक्त न हो और अमित जी का गुस्सा बच्चों पर निकले इसलिए हमने चंदन और गुल्लू जैसे बच्चों का साहरा लिए जो अमित से पहले ही चड़ते थे नतोनी और हेमराज उर्फ हेमू की गवाही से ये साफ हो जाता है कि बच्चों को जहर देने में मुखिया गजराज सिंग की साजिश है और इस साजिस में उनका साथ दिया है उनके भाई हेमराज उनकी साली पुनीता और उनके नौकर नतोनी अमित पूरी तरह से बेकसूर है इसलिए आदालत मुल्जिम को बाईज़त बरी करती है और ये आदेश देती है कि इस केस के असली गुनेहगार गजराज परताप सिंग उनके भाई हेमराज उनकी साली पुनीता इनके उपर मुकदमा चलाये जाए और नतोनी ने जो कानून की मदद करने का सही फैसला किया है इसलिए कानून ये वादा करता है कि नतोनी के साथ नर्मी से पेश आएगा और इस तरह हमारी स्कूल में एक बार फिर से पढ़ने पढ़ाने का दोर शुरू हो गया अपने इस कुलवा का देखो असर अब पढ़ने लगा है ललन मोरा ललन मोरा अंगरेजी हिंदी गणत सब पढ़ने लगा है खुद भी है पढ़ता हमें भी पढ़ाता गल्टी पे हमरी हमें भी सिखाता अरे सूरज के जैसे अब घर को रोशन करने लगा है ललन मोरा अंगरेजी हिंदी गणत सब पढ़ने लगा है ललन मोरा अंगरेजी हिंदी गणत सब पढ़ने लगा है मस्ती में उसके कमी भी तो ना है लेकिन पढ़ाई में मन तो लगा है अरे अब हर परिक्षा में उसका भी नंबर बढ़ने लगा है ललन मोरा अंगरेजी हिंदी गणत सब पढ़ने लगा है ललन मोरा अंगरेजी हिंदी गणत सब पढ़ने लगा है मस्ती में उसके कमी भी तो ना है लेकिन पढ़ाई में मन तो लगा है